Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा बारह की समाजशास्त्र की पाठ्यपुस्तक भारतीय समाज। आज इसी क्रम में आपका यहाँ पर अध्याय छठवां है। यहाँ पर हम सांस्कृतिक विविधता की चुनौतियाँ पढ़ रहे थे, तो आज हम यहाँ पर इसका जो है Part-2 डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर हमने पार्ट 1 में समुदाय, राष्ट्र, राज्य और बहुत संस्कृति समुदाय के बारे में हमने जाना था, यानी कि अलग-अलग संस्कृति के समुदाय जो हैं वो किस तरह से रह रहे हैं उनके बारे में हमने जाना था। आज हम भारतीय संदर्भ में यहाँ पर क्षेत्रवाद को देखेंगे कि भारतीय संदर्भ में क्षेत्रवाद ने अपना क्या योगदान दिया है और इससे क्या-क्या दिक्कतें क्रिएट हुई हैं। बात करें भारत में क्षेत्रवाद की, तो भारत में क्षेत्रवाद आपका भारत की भाषाओं, संस्कृतियों, जनजातियों और धर्मों की विविधता की वजह से पाया जाता है। खास करके आप देखेंगे कि हर किसी विशेष क्षेत्र की पहचान होती है, उनके चिन्हक होते हैं और इनकी वजह से एक भौगोलिक संकेंद्रण के कारण भी इन्हें प्रोत्साहन मिलता है। यानी आप देखेंगे कभी-कभी क्या होता है कि कभी क्षेत्रवाद को वरीयता दी जाती है, क्षेत्रवाद को लेकर जो है तरह-तरह की बातें की जाती हैं, लोगों को एकजुट होने की सलाह दी जाती है अपनी वोट बैंक के लिए, अपनी जो है राजनीतिक फायदे के लिए। तो कहीं ना कहीं ऐसे करके आप क्षेत्रीय भावनाओं को आप देखते हैं, क्षेत्रीय भावनाओं को भड़काने में एक आग में घी डालने जैसा काम हो जाता है ये। यानी आपने देखा होगा कभी-कभी लोगों को जो है इस आधार पर एकत्रित किया जाता है, संगठित किया जाता है कि वे किसी एक क्षेत्र विशेष से बिलोंग करते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर तो भारतीय संघवाद जो है इन क्षेत्रीय भावुकताओं को समायोजित करने वाला एक साधन है। वास्तव में हमारे संविधान निर्माताओं ने हमारे संविधान का निर्माण कुछ इस प्रकार से किया है कि हमने अपने यहाँ विभिन्न क्षेत्रीय भावनाओं को यहाँ पर एकजुट और समाहित कर लिया है, यानी किसी की भावना का निरादर नहीं किया है, सभी की भावनाओं का आदर करते हुए हमने उन्हें आपस में एक सूत्र में पिरो लिया है। इस तरह से हमारे संविधान निर्माताओं ने संविधान का निर्माण किया है। यहाँ पर अगर आप लोग जानते ही होंगे कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हम देखेंगे प्रारंभ में भारतीय राज्य ने ब्रिटिश भारतीय व्यवस्था को ही यहाँ पे अपनाए रखा है। यानी जैसे शुरुआत में ब्रिटिश भारत में राज्य हुआ करते थे, बड़े-बड़े प्रांतों को जिन्हें हम प्रेसिडेंसी कहा जाता था, तो उनमें ब्रिटिश प्रांत बटे हुए थे और उस समय तीन मुख्य प्रेसिडेंसी शहर थे, मद्रास, बम्बई और कलकत्ता, तीन बड़ी प्रेसिडेंसियाँ थीं। और आज भी यानी आप देखते होंगे, आज हालांकि ये शहर आज भी मौजूद हैं लेकिन इनके इलाके चेंज कर दिए गए हैं। और आप देखेंगे जो प्रेसिडेंसियाँ थीं ब्रिटिश भारत के शासन में, तो यहाँ पर बड़े-बड़े बहुनिर्जाति, नृजाति और बहुभाषी प्रांतीय राज्य भी थे यहाँ पर। और ये कहीं ना कहीं आप देखेंगे उस समय ये राज्य कहीं ना कहीं आपके एक अर्धसंघीय राज्य की भूमिका निभा रहे थे और एक बड़ी प्रशासनिक राज्य की भूमिका भी ये निभा रहे थे। यहाँ पर आप जब इनका विघटन देखते हैं, यानी पुराने प्रेसिडेंसी शहरों का विघटन देखते हैं, तो आप देखते हैं जैसे आपका बम्बई हुआ, तो मुंबई जो था, पुराना मुंबई राज्य जो था, जो कि बम्बई प्रेसिडेंसी का दूसरा नाम है, तो मराठी, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी बोलने वालों का यहाँ पर एक बहुभाषी राज्य था। उसी प्रकार मद्रास की बात की जाए तो मद्रास राज्य किस किस में, मद्रास में कौन कौन आ जाता था? तमिल आ जाते थे, तेलुगु आ जाते थे, यानी अभी वर्तमान में आपके आंध्र वाले जो हैं वो तेलुगु हैं, कन्नड़, आप कन्नड़ के बारे में जानते हैं, कर्नाटक वाले हैं, मलयालम यानी कि आपके केरल वाले, तो ये सब लोगों को मिलकर क्या है, मद्रास बनता था।
ब्रिटिश भारतीय सरकार द्वारा प्रत्यक्ष रूप से प्रशासित प्रेसिडेंसियों और प्रांतों के अलावा संपूर्ण भारत में अनेक देसी राजाओं की रियासतें रजवाड़े थीं जो कि उनके अधीन थे या फिर उनकी अधीनता स्वीकार नहीं की थी, कुछ ऐसे भी लोग थे। लेकिन आप देखेंगे जब संविधान का निर्माण हुआ है और संविधान को स्वीकार हमने किया है तो उसके बाद औपनिवेशिक काल की जो ये सभी इकाइयां हैं इनको लेकर तीव्र लोक आंदोलन की वजह से क्या हुआ है, भारत संघ के भीतर एक नृजातीय भाषी भाषाई राज्यों के रूप में इन्हें पुनर्गठित करना पड़ा है। यानी कहने का मतलब क्या है, जब हमारा देश बनकर आज़ाद हुआ, देश का जो है निर्माण चल रहा था, क्योंकि अब चूंकि पुराने वाली सब इकाइयाँ तो ब्रिटिश भारत की थी, अब हमें फिर से इन्हें सेटल करना था इन इकाइयों को। अब दिक्कत ये थी किस आधार पे करें, भाषाई आधार पर करें, तो ये भी डर था हमारे मन में कहीं भाषाई आधार पर करने की वजह से ऐसा ना हो कि लोगों में विविधता में लोग बट जाएं, लोग अपनी अपनी केवल भाषा के प्रति प्रतिबद्ध रहें, देश की एकता अखंडता को खतरा ना बन जाए। इस तरह की तमाम जो थी विचार थे हमारे राजनेताओं के मन में उभर रहे थे, कहीं ऐसा ना हो कि हम अलग अलग भाषाई आधार पर राज्य बना दें तो बाद में हमारे लिए खतरा उत्पन्न हो जाए। लेकिन बहरहाल आप देखेंगे भाषा के आधार पर एक आंदोलन छिड़ गया और दक्षिण भारत से ही वो आंदोलन स्टार्ट हुआ जब तेलुगु भाषी जो है यहाँ पर उस व्यक्ति ने यहाँ पे आंदोलन छेड़ा है और पृथक राज्य बनाने की मांग भी की है। तो एंड में आते आते 1953 में यहाँ पर तेलुगु जो है आपका पहला भाषाई आधार पर पुनर्गठित होने वाला राज्य था। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि इस प्रकार धर्म ने नहीं बल्कि यहाँ पर भाषा ने क्षेत्रीय और नृजातीय पहचान के साथ मिलकर भारत में नृजातीय राष्ट्रीय पहचान बनाने में एक अत्यंत सशक्त साधन का काम किया। यानी आप ये देखेंगे हमारे यहाँ राज्यों का पुनर्गठन हुआ है उसमें धर्म ने अपना योगदान नहीं निभाया है बल्कि सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभाया है आपकी भाषा ने, और भाषा के आधार पर आपके राज्यों का पुनर्गठन बाद में करना पड़ा है। यहाँ पर पहले हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं, उसके बाद नीचे आएंगे, यानी कि कैसे हम ये वाला पहले आर्टिकल यहाँ पर देख लेते हैं। भाषाई राज्यों ने भारत भारतीय एकता को मजबूत करने में सहायता दी, यानी कि ये राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट है जो कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कार्यान्वित की गई थी। तो राज्य पुनर्गठन आयोग की यहाँ पर पृष्ठभूमि दी जा रही है कि कैसे राज्य पुनर्गठन आयोग बना है, तो वो आप देखेंगे। नाइनटीन ट्वेंटी के दशक में आप ये देखते हैं कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है इसने भारत जो है आपका भाषाई आधार पर इसे पुनर्गठित किया गया है। भाषाई आधार पर पुनर्गठन करने का उद्देश्य यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, स्थानीय लोग इसमें जुड़ पाएँ। यानी कि आप भाषाई आधार पर पुनर्गठित होगी तो क्या होगा, लोग अपने स्थानीय स्थानीय नेताओं के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा कांग्रेस के सदस्य बन पाएंगे और एक बड़ा संख्या बल इकट्ठा हो पाएगा। इस उद्देश्य से यहाँ पर यह किया गया था। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे अब इसकी प्रांतीय इकाइयों ने भाषाई आधार का अनुसरण किया है। जैसे एक मराठी बोलने वालों के लिए यहाँ पर आप देखेंगे, दूसरी उड़िया बोलने वालों के लिए ऐसे करके बन गए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसी समय गांधी जी वगैरह और उनके तमाम अनुयायी स्वतंत्रता आंदोलन में आकर ये भी मिल गए हैं। तो यहीं से कहीं ना कहीं ये विचार जो थे भाषाई राष्ट्र वाले विचार यहीं से पनपे हैं। यानी कि तमाम लोगों का मानना ये है कि जो विचार भाषाई राष्ट्र पर बाद में बने हैं तो वो यहीं से बने हैं।
1947 में हमें स्वतंत्रता मिल गई है। अब स्वतंत्रता के समय आपको पता है हमने सबसे बड़ा दंश झेला है। एक तो हमने अपने यहाँ आज विभाजन, आज़ादी तो हमें मिली गई थी, उसके बाद विभाजन का दंश झेला है। विभाजन के परिणाम स्वरूप स्वरूप आपने देखा होगा एक भीषण नरसंहार भी हुआ है, जिसमें 20 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए हैं, करोड़ों लोग बेघर हुए हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि यहाँ पर भाषाई राज्य को लेकर ये लोग फिर से उठ खड़े हुए हैं। जो 1920 के दशक में भाषाई आधार पर कांग्रेस से जुड़े थे, अब ये फिर से खड़े हो गए। इन्होंने कहा भाई आपने उस समय भाषा के आधार पर हमें जोड़ा था अपना कांग्रेस में, अब आप हमारी डिमांड पूरी कीजिए। हम जिस भाषा में रहने वाले, जिस भाषा को बोलने वाले हैं लोग, उनके हिसाब से एक राज्य बना दीजिए। लेकिन फिर से यहाँ पे टकराव हो गया। तो यहाँ पर आप देखेंगे वही चीज़ें हैं कि जब भाषाई राज्यों के प्रस्तावकों ने नेताओं से अपने वचन पूरे करने के लिए कहा तो कांग्रेस ने यहाँ पर आप देखेंगे तिल मिला जो है हिचकिचाहट यहाँ पर दिखलाई यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर उसी समय देश का विभाजन हुआ था और देश का विभाजन अपने विश्वास के साथ गहरे लगाव का परिणाम था। और इसी प्रकार भाषा में बढ़ जाने की अब सलाह कौन देगा, तो भाषा में बढ़ जाने का एक डर था। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसी समय ये विचारधारा उस समय के चोटी के जो कांग्रेस नेता थे, सबसे टॉप पर जो बैठे नेता थे आपके, खास करके सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, नेहरू जी हैं, राजा जी आदि हैं, तो इनके मन में यही डर था कि कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि अभी तो धर्म के आधार पर देश बटी गया है, अब भाषा के आधार पर अगर हम राज्य पुनर्गठित कर दें तो कहीं राज्यों के मध्य भी द्वंद्व जो है यहाँ पर फिर से न छिड़ जाए। तो इस वजह से ये लोग हिचकिचा रहे थे। लेकिन यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक उग्र आंदोलन स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर उसी समय यहाँ पर बड़े यानी छोटे बड़े कांग्रेसी नेताओं ने भाषाओं के आधार पर एक नक्शा तैयार किया है और इसी समय यहाँ पर एक प्रबल आंदोलन यहाँ पर छेड़ दिया गया है। यानी यहाँ पर जो तेलुगु वाले हैं और कन्नड़, मराठी और कन्नड़ बोलने वाले हैं, इन्होंने प्रबल आंदोलन छेड़ दिया है। सबसे ज़्यादा उग्र आंदोलन कहाँ पर हुआ है वो भी आप देखेंगे। ये हुआ है आपका मद्रास प्रेसिडेंसी में। मद्रास प्रेसिडेंसी में आप देखेंगे जो तेलुगु भाषी समुदाय था, इसने सबसे बड़ा उग्र आंदोलन किया है और इसका नेतृत्व करने वाले व्यक्ति थे पोट्टी श्री रामुलु। तो इन्हें उन्होंने क्या है, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में एक ये गांधीवादी नेता थे, इन्होंने आमरण अनशन पर ये बैठ गए हैं और आमरण अनशन पर बैठने के उपरांत क्या हुआ है, एक सप्ताह बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। तो समझ लीजिए आप, किसी की जब मृत्यु हो जाती है किसी आमरण अनशन के बाद, तो वहाँ पर एकदम कह सकते हैं विस्फोटक स्थिति क्रिएट हो जाती है। तो ऐसा ही यहाँ का हाल था, मद्रास प्रेसिडेंसी का हाल था। जब पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु हो गई उसके बाद एकदम दंगे फसाद स्टार्ट हो गए। तो इन सबसे निपटने के लिए सरकार को यहाँ पे मजबूरी में राज्य पुनर्गठन आयोग बनाना पड़ा है। और उसी समय यहाँ पर जब ये हिंसात्मक स्थिति थी, इसके परिणाम स्वरूप एक तेलुगु राज्य यानी आंध्र प्रदेश की स्थापना 1953 में हुई है। तत्काल बाद सरकार ने ये देख लिया कहीं ऐसा ना हो कि अभी अभी हमें आज़ादी मिली है, फिर से हमारे देश में एक गृह युद्ध स्टार्ट हो जाए, उससे बचने के लिए उन्होंने पहले ही ये सोच लिया कि अब चलो जैसा जनता कह रही है उसकी बात हम मान लेते हैं, हम अपनी इन पर नहीं थोपेंगे। तो ऐसे करके यहाँ पर इसके बाद राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया गया है और इसने 1956 में भाषा आधारित सिद्धांत के अनुमोदन पर यहाँ पर मोहर भी लगा दी है। तो आप देखेंगे ऐसे करके बाद में तमाम राज्य बने भी हैं, यानी कि तमाम राज्य भाषा के आधार पर बने भी हैं।
यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे हमने भाषा के आधार पर जो राज्य बनाए हैं उन्होंने हमारे संघ के विचार को जो मजबूती किया है, यानी कि जो हमारा संघवाद है उसको मजबूत करने में भी भूमिका निभाई है। उस समय जो नेताओं के मन में डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि उप विभाजन वाली स्थिति क्रिएट हो जाए, छोटे छोटे स्टेट बन जाए और स्टेट अपने अपने भाषाई आधार पर केवल प्रतिबद्ध हो, देश के प्रति उनकी कोई भूमिका ना रहे, ऐसी जो ये सब धारणाएं थी सब एकदम उलट साबित हुई। यानी कहीं ना कहीं आप देखेंगे क्षेत्रीय स्तर पर ये भाषाई आधारित राज्य बनाए गए हैं, इन्होंने हमारे देश को मजबूती किया है, कमजोर नहीं किया है। तो ये सब चीज़ें देखेंगे आप, तो वही चीज़ बताई गई है। अब जैसे कुछ चीज़ें और बताई गई हैं, जैसे यहाँ पर जैसे एक बताया गया है, ये बताया गया है आपके श्रीलंका का। श्रीलंका में 1983 का एक जिक्र किया गया है कि 1983 में से श्रीलंका में जो गृह युद्ध छिड़ा हुआ है, तो यहाँ पर छिड़ा क्यों हुआ है कि जो बहुसंख्यक सिंहली भाषी समुदाय है इसने अपनी भाषा को यहाँ पर इनके ऊपर तमिल भाषियों के ऊपर थोप दिया है और तमिल भाषी लोग ये चाह रहे हैं कि उनकी भाषा को भी सम्मान मिले। तो इस वजह से आप देखेंगे वहाँ पर एक लंबा गृह युद्ध चला और सन 2009 में आकर ये गृह युद्ध एंड हुआ, यानी लिट्टे जो कि liberation tigers of Tamil Eelam करके संगठन था उसका खात्मा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर शांति बहाल हुई है। तो यही इसी तरह देखेंगे आपके यहाँ जो आप पूर्व विभाजित पाकिस्तान है, पाकिस्तान का भी यही हाल था। पाकिस्तान में भी जो विभाजन हुआ है, यानी कि पहले पाकिस्तान दो खेमे में था, पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान, जो आज का बांग्लादेश है पूर्वी पाकिस्तान था। तो 1971 में पाकिस्तान का जो पूर्वी पाकिस्तान का विभाजन होने का रीजन यही था, जो पश्चिमी पाकिस्तान वाले लोग थे वो बंगाली भाषी जो लोग थे, यानी पूर्वी पाकिस्तान वाले लोग थे, उनको लाइक नहीं करते थे, उनकी भावनाओं का आदर नहीं करते थे। तो ऐसे करके आप देखेंगे सत्तर के दशक में यहाँ पर आंदोलन छिड़ गया है, यानी पूर्वी पाकिस्तान में, और एंड में 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश का उदय हुआ है। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे जब भाषाई आधार पर यहाँ पर लोगों में टकराव होते हैं तो किस तरह की स्थिति निकल कर आती है वो बताया गया है। इसी तरह आपके सन 2000 में तीन नए राज्य भी बने हैं, यानी कि यहाँ पर बताए हैं, यहाँ पर ये बताया गया तीन नए राज्य छत्तीसगढ़, उत्तरांचल, झारखंड के निर्माण में। तो इन्होंने यहाँ पर बताया गया कि यहाँ पर ये जो तीन राज्य बने हैं इनके निर्माण में भाषा की कोई भूमिका नहीं थी, बल्कि यहाँ पर ये तीन राज्य जो बनाए गए हैं ये जनजाति पहचान, भाषा, क्षेत्रीय वंचन और अपनी पारिस्थितिकी पर आधारित जो नृजातीयता है इनके आधार पर इनकी स्थापना की गई है। क्योंकि आपको पता है इनका जो पर्यावरणीय क्षेत्र है बिल्कुल अलग है, जनजाति क्षेत्र अलग है, क्योंकि कहीं ना कहीं संसाधन संपन्न ये क्षेत्र है। तो इस आधार पर ये इलाके यहाँ पर राज्य के रूप में बनाए गए हैं। और अभी वर्तमान में आप देखेंगे अभी 28 राज्य हैं और सात आपके संघ राज्य क्षेत्र हैं। बार बार आपकी जो राज्य वाली जो टिप्पणी है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि राज्य क्या है। राज्य जो जिसके बारे में हम ऊपर चर्चा कर चुके हैं कि राज्य शब्द का प्रयोग खास करके जहाँ जहाँ मोटे अक्षरों में किया गया है वहाँ यह भारतीय राष्ट्र राज्य के अंतर्गत आने वाली संघीय इकाई का द्योतक है। यानी जब जब राज्य शब्द आएगा तो राज्य का मतलब किसी एक राज्य को नहीं लेंगे आप, बल्कि राष्ट्र राज्य के परिप्रेक्ष्य में से आप लेंगे और ये संघीय इकाई का एक द्योतक है। तो यहाँ पर इसी तरह से आप देखेंगे और कहीं ना कहीं राष्ट्र राज्य ने हमारे संघीय ढांचे को मजबूत करने में एक भूमिका निभाई है। यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुए हैं, यहाँ पर ये छह चित्र दिए हुए हैं आपके और बताए गए हैं। आपका ये ऊपर वाला जो चित्र है, यानी कि आप सबसे बाएं कोने पर जो दंपति ये गुजरात के हैं, ये गुजरात वाले हैं। ये वाले जो दंपति हैं आपके, ये आपके पूर्वोत्तर के हैं, ये आपके त्रिपुरा से हैं, और ये वाला जो जोड़ा आप देख रहे हैं पारसी जोड़ा, ये मुंबई से है।
ऐसे करके यहाँ बताया गया है कौन कौन कहाँ से है। फिर यहाँ पर अलीगढ़ से हैं, हैदराबाद से हैं, गाँव गोवा है, कोलकाता है। तो ये यहाँ पर चित्र कुछ दिए हुए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका संविधान है, संविधान का आपका अनुच्छेद एक से लेकर चार तक, खास करके जो संघ वाला पोर्शन है जिसमें राज्य जुड़े हुए हैं, तो भारत में यह कार्य राज्यों और केंद्र की शक्तियों को परिभाषित करने वाले संवैधानिक उत्पन्नों के द्वारा किया गया ताकि राज्य जो है कभी इनसे अलग ना हो पाए। और हमारे यहाँ कुछ इस तरह के प्रावधान भी रखे गए हैं जिसके जरिए क्या है, राज्यों को भी शक्तियाँ दी गई, शक्तियों का बंटवारा किया गया है और सबको अपनी अपनी शक्तियों का पता भी है कि हम किसी का किसी की सीमा में जाकर अतिक्रमण नहीं करेंगे। यानी आपने देखा होगा हमारे यहाँ केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची बनाई गई है, तीन सूचियाँ बनाई गई हैं और तीनों सूचियों में क्या है, केंद्रीय सूची में सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बनाती है, राज्य सूची में राज्य सरकारें बनाती हैं, समवर्ती सूची के जो कानून होते हैं उन पर केंद्र और राज्य दोनों ही बना सकते हैं। तो ये भी चीज़ आप जानते होंगे इनके बारे में। इसके अलावा आप ये भी जानते हैं कि जो राज्य विधानमंडल है, संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा के गठन को निर्धारित करता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ समितियाँ वगैरह हैं, यानी कुछ आवधिक समितियाँ, आयोग वगैरह भी हैं जो केंद्र राज्य संबंधों की निश्चित करते हैं। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पे मोटे मोटे तौर पर आप ये देख लीजिए, हमारे यहाँ हमारे संविधान निर्माताओं ने इस तरह के प्रावधान, इस तरह के उपबंध रखे हैं कि हमारे जो संबंध, हम जो सोच रहे थे उस समय हमारे राजनेताओं के मन में जो डर था, डर का माहौल था कि कहीं ऐसा ना हो कि भाषाई आधार पर राज्य बना दें तो हमारे लिए सरदर्द क्रिएट ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो पृथक देश की मांग करने लगे जैसे अफ्रीका में हुआ, ऐसे हमारे यहाँ स्थिति हालात ना क्रिएट हो जाए। हमारे यहाँ ये सब चीज़ें नहीं हुई, हमारे यहाँ क्षेत्रीय भावनाएँ भी मजबूत हुई, साथ ही साथ हमारी राष्ट्रीय भावनाएं भी यहाँ पे मजबूत हुई हैं। तो यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है। अगली आपकी जो हेडिंग है ये है राष्ट्र, राज्य एवं धर्म से संबंधित मुद्दे और पहचान है। देखिए, सांस्कृतिक विविधता के जितने भी पक्ष हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो विवादास्पद हैं मुद्दे हैं वो धार्मिक समुदायों को लेकर या फिर धर्म आधारित पहचान को लेकर मुद्दे सबसे ज़्यादा विवादास्पद होते हैं। इन दोनों मुद्दों की वजह से आप देखेंगे कि जो समुदाय है वो आप देखेंगे जो समूह होते हैं वो धर्मनिरपेक्षता में और सांप्रदायिकता में बढ़ जाते हैं। धर्मनिरपेक्षता का अभिप्राय यहाँ पर यह होता है कि हम सभी धर्मों का आदर करेंगे, यानी किसी एक धर्म को हम यहाँ पर वरीयता ना देकर बल्कि सभी का सम्मान करेंगे, ये धर्मनिरपेक्षता का भाव होता है। सांप्रदायिकता का मतलब क्या होता है, केवल और केवल हम अपने धर्म का पालन करेंगे, अपने धर्म को ही हम आगे मानेंगे और अपने धर्म के आगे किसी और धर्म की नहीं चलने देंगे, ये सांप्रदायिकता का भाव होता है। तो इन जो समाज में जब इस तरह के भाव आ जाते हैं और धर्मनिरपेक्षता या सांप्रदायिकता वाले भाव आ जाते हैं, तो आप देखेंगे समाज में समूह भी तैयार हो जाते हैं और आप ये समूह जो होते हैं अल्पसंख्यक, माइनॉरिटी और मेजॉरिटी यानी बहुसंख्यक के अंतर्गत ये समूह बढ़ जाते हैं। अब ये समाज जब हमारा कुछ इस तरह का बन जाता है तो वास्तव में राष्ट्र के समक्ष बड़ी चुनौती बन जाती है कि इस अवस्था से कैसे निपटा जाए। और ये बात हमारे संविधान निर्माताओं के माइंड में बहुत पहले से ही स्पष्ट थी और इस वजह से उन्होंने हमारे संविधान में जो आप कह सकते हैं मौलिक अधिकार हैं, मौलिक अधिकारों में हमारे जो अल्पसंख्यक समुदाय है उसके साथ कहीं ऐसा ना हो, अल्पसंख्यक समुदाय के साथ भेदभाव ना हो जाए, तो इन्होंने मौलिक अधिकार में जो है अल्पसंख्यकों के जो है हित के प्रावधान यहाँ पर रखे हैं। इसके जरिए क्या है, अल्पसंख्यकों को अपने धर्म, अपनी भाषा, अपनी संस्कृति को बचाने का अधिकार मिला हुआ है। ये बात आप जानते हैं। यानी यहाँ पर यही बताया गया है कि अल्पसंख्यकों और बहुसंख्यकों के बारे में प्रश्न उन निर्णयों से संबंधित होते हैं कि राज्य विभिन्न धार्मिक, नरजाति या अन्य समुदायों के साथ जो संख्या या शक्ति की दृष्टि से असमान है, इनके साथ कैसे बर्ताव करता है। इसी में आगे बढ़ते हुए अब है अल्पसंख्यकों के अधिकार और राष्ट्र निर्माण। यहाँ पर भारतीय परिप्रेक्ष्य की बात हुई है। यहाँ बताया गया है कि भारतीय राष्ट्रवाद में प्रभावशाली प्रवृत्ति क्या है, समावेशात्मक है और लोकतांत्रिक दृष्टि से यहाँ की ये है, यहाँ पर हमारे यहाँ चिन्हित रही है हमेशा से। कहने का मतलब क्या है, हमारे जो भारतीय लोकतंत्र की विशेषता ये है, पहली बात तो लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश है। लोकतंत्र का मतलब यही होता है किसी तानाशाह का शासन नहीं चलता है, बल्कि जनता का शासन चलता है। दूसरी बात क्या है, हम समावेशी प्रकृति के हैं। समावेश का मतलब क्या है, हमने विविध जातियों को, विविध धर्मों को मानने वालों को, विविध पंथों को मानने वालों को और विभिन्न विभिन्न कल्चरों से आने वालों का समावेश किया है और उसके आधार पर हमने यहाँ पर एक राष्ट्र का निर्माण किया है। यानी हमारे यहाँ, हमारे देश का निर्माण किसी एक जाति या किसी एक बहुसंख्यक बल के द्वारा नहीं हुआ है, बल्कि विविध विविध पृष्ठभूमियों के लोगों ने यहाँ पर मिलकर निर्माण किया है। तो भारत की जो प्रगति है वास्तव में समावेशात्मक है। तो वहाँ पर अल्पसंख्यकों के अधिकारों की पहले से ही हमने यहाँ पर पृष्ठभूमि तैयार भी कर दी है। यानी आप यहाँ पर ये देखते हैं समावेशात्मक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें विविधता और बहुलता को मान्यता दी जाती रही है, और लोकतंत्रात्मक इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ भेदभाव और खास करके अपवर्जन है, ये बिल्कुल हम निकारते हैं। यानी हमने वास्तव में एक एक न्यायपूर्ण और एक साम्यिक यानी उचित समाज की स्थापना हमारे संविधान के द्वारा की गई है। खास करके आप देखेंगे हमारे जो मानवतावादी विचारक थे, इन्होंने भारतीय राष्ट्रवादियों को प्रभावित किया है और खास करके अपवर्जनात्मक राष्ट्रवाद के कुरूप पक्षों में महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, इन जैसे अग्रणी महानुभावों के द्वारा व्यापक रूप से टीका टिप्पणी भी की गई है। यानी जब शुरुआत में जब आंदोलन चल रहा था उस समय भी कुछ ऐसे लोग थे जो अपने अपने धर्म का झंडा बुलंद किए हुए थे, लेकिन उस समय महात्मा गांधी हुए, रविन्द्रनाथ टैगोर हुए और भी बहुत सारे विचारक और भी बहुत सारे राष्ट्रवादी नेता रहे हैं, वो इस तरह की जो कह सकते हैं जातिगत आधारित या फिर धार्मिक राजनीति जो थी इसके बिल्कुल खिलाफ थे। उनका मानना ये था कि हमारा जो भारत है वो सभी धर्मों के लोगों के इससे मिलकर बना हुआ है और सभी धर्मों के लोगों को यहाँ पर रहना भी चाहिए, ऐसा ना हो कि किसी एक धर्म विशेष के लोग यहाँ पर अपना राज चलाएं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आप देखेंगे इसमें। यहाँ पर आप देखते हैं कि समावेशात्मक राष्ट्रवाद को प्रभावी बनाने के लिए हमारी विचारधारा को संविधान में स्थान देना पड़ा है। यानी कि हमारी जो भी उस समय की तत्संबंधी विचारधारा थी इसको संविधान में भी स्थान दिया गया है। आप देखेंगे हमारे संविधान में इस तरह के प्रावधान रखे गए हैं ताकि हमारे यहाँ कोई समूह अपने आप को वंचित या शोषित महसूस न करे। यानी आपने समानता का अधिकार रखा, स्वतंत्रता का अधिकार रखा, हमने पूरा का मौलिक अधिकारों में हमने पूरा इस तरह के अधिकार रखे हैं ताकि जो भी एक व्यक्ति को जीवन जीने के लिए, गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए अधिकार चाहिए होते हैं वो सारे अधिकार उसे प्रदान किए गए हैं।
यहाँ पर एक चीज़ और है, किंतु एक मजबूत और लोकतंत्रात्मक राष्ट्र के लिए सभी समूहों और विशेष रूप से अल्पसंख्यक समूहों के अधिकारों को सुनिश्चित करने वाले संवैधानिक प्रावधानों की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अल्पसंख्यकों के लिए ऐसे प्रावधान जो होते हैं, तो अल्पसंख्यकों की परिभाषा के बारे में संक्षिप्त चर्चा हमें एक सबल, संयुक्त और लोकतंत्रात्मक राष्ट्र के लिए अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा के महत्व को समझने में सक्षम बनाती है। यानी कहने का मतलब क्या है, एक लोकतंत्रात्मक संविधान से ये अभिप्राय है कि वहाँ पर जो अल्पसंख्यक समूह हैं इनके अधिकारों को भी सुनिश्चित करना चाहिए। तो हमारे संविधान निर्माताओं ने, आप देखेंगे, अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करते हुए हमारे मौलिक अधिकारों में अनुच्छेद 29 और 30 के तहत अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा के लिए यहाँ पर दो प्रावधान रखे हैं। ये बात आप पढ़ चुके हैं पहले भी। यानी कि यहाँ पर कुछ चीज़ें अल्पसंख्यकों के बारे में और व्यापक रूप से बताई गई हैं कि सामान्यतः जो अल्पसंख्यक समूह है, अल्पसंख्यक समूहों की धारणा है, इसका समाजशास्त्र में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। यानी यहाँ बताया गया है कि इसका सिर्फ एक संख्यात्मक विशिष्टता के अलावा यहाँ पर इसका और भी ज़्यादा महत्व है। यानी अल्पसंख्यक को केवल संख्यात्मक विशिष्टता के अकॉर्डिंग ही नहीं देखते हैं, इसको हम असुविधा या हानि के तौर पर भी यहाँ पर इसमें भाव निहित होता है, इसके रूप में भी यहाँ पर देखते हैं। देखिए, कई बार क्या होता है, जब अल्पसंख्यक माइनॉरिटी शब्द इस्तेमाल किया जाता है तो कई बार लोग इसका उल्टा मतलब भी निकाल लेते हैं। हालांकि समाजशास्त्र में इस बात की भाषा स्पष्ट कर दी गई है कि अल्पसंख्यक हम किन्हें मानेंगे, तो इसलिए उन्होंने कह दिया है कि जो असुविधाहीन या हानि के दृष्टि से हम जिसे देखेंगे, इसमें हानि का भाव हो या फिर जो अपने आप को शोषित या वंचित माने, उसे अल्पसंख्यक नज़रिए से हम देखेंगे। यहाँ विशेषाधिकार प्राप्त अल्पसंख्यक जैसे धनवान लोग हैं, आमतौर पर इन्हें हम अल्पसंख्यक नहीं कह सकते। यानी जैसे ऐसे तो पारसी समुदाय भी हो गया, पारसी समुदाय तो अल्पसंख्यक है, लेकिन वो क्या धनवान लोग हैं और, और भी विशेषाधिकार लोग हो सकते हैं। मान लीजिए कोई राज, राजवंश वगैरह, वो ये कह दे हम अल्पसंख्यक हैं, ये ऐसा नहीं चलेगा। यानी खास करके अल्प, जब अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग विशेषज्ञ के बिना किया जाता है तो सामान्यतः इसका अभिप्राय अपेक्षाकृत छोटे लेकिन साथ ही सुविधा वंचित समूह से होता है। यानी कहने का मतलब क्या है, जब हम अल्पसंख्यक समुदाय का जो शब्द का जो प्रयोग करते हैं वो किसी विशेषता के बाद में विशेषता के साथ नहीं करते हैं, बल्कि विशेषज्ञ के बिना करते हैं। तो ये क्या है, ये यहाँ पर एक छोटे यानी साथ ही साथ ये सुविधा वंचित जो समुदाय होता है, यानी शोषित सुविधा वंचित समुदाय जो है उसका हम यहाँ पर जिक्र कर रहे होते हैं। अल्पसंख्यक शब्द का जो है समाजशास्त्री भाव भी यही है कि अल्पसंख्यक वर्ग के सदस्य एक सामूहिकता का पालन करते हैं। यानी कि यहाँ पर कहने का मतलब क्या है कि जो अल्पसंख्यक शब्द है वो केवल केवल कोई धनी लोगों का अल्पसंख्यक नहीं माना जाएगा। यहाँ पे अल्पसंख्यक होने के लिए कुछ गुण भी बताए हैं समाजशास्त्र में, जैसे क्या है, पहली बात तो ये है कि यहाँ पर असुविधा या हानि की स्थिति में होनी चाहिए। दूसरी बात यह है एक सामूहिकता का निर्माण ये लोग करते हैं, यानी एक पूरा समूह बनाते हैं और इनमें अपने समूह के प्रति एकात्मक एकजुटता या इससे संबंधित होने का प्रबल भाव भी पाया जाता है। तो ऐसे समूहों को हम क्या है, अल्पसंख्यक समूह के रूप में देखते हैं। इसलिए यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी बताई गई हैं। इसलिए जो समूह सांख्यिकी दृष्टि से अल्पसंख्यक हों, जैसे बाएं हाथ से खेलने वाले हों, लिखने वाले हों या 29 फरवरी को जन्मे लोग हों, तो समाजशास्त्रीय अर्थ में इन्हें अल्पसंख्यक नहीं माना जाता है, क्योंकि ये लोग किसी सामूहिकता का निर्माण नहीं करते हैं, इनमें किसी समूह के प्रति वफादारी के भाव नहीं होते हैं। तो ये चीज़ें आप स्पष्ट कर लीजिए, समाजशास्त्रीय दायरे में अल्पसंख्यक किसे माना गया है।
यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी हैं, यानी कुछ ऐसे असामान्य उदाहरण भी देखे जा सकते हैं जहाँ कोई अल्पसंख्यक समूह किसी एक अर्थ में सुविधा वंचित कहा जा सकता है, लेकिन वो दूसरे अर्थ में नहीं है। जैसे पारसियों या सिखों के बारे में बताया गया कि पारसी या सिख जो है धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग में तो आते हैं, लेकिन अगर आर्थिक दृष्टि से देखें तो ये संपन्न भी हो सकते हैं। फिर भी सांस्कृतिक अर्थ में अगर इनकी व्याख्या की जाए तो सांस्कृतिक अर्थ में ये सुविधा वंचित हो सकते हैं, क्योंकि हिंदुओं की विशाल जनसंख्या के आगे इनकी संख्या सिखों की और पारसियों की काफ़ी कम है। सिखों की तो फिर भी है, लेकिन पारसियों की तो बिल्कुल नगण्य के बराबर है। तो ये भी है यहाँ पर। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें हैं यहाँ, यानी कि हम उन्हें परिभाषित कैसे कर रहे हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और लोकतंत्र में खास करके इन्हें भी यहाँ पर अपना अपना रोल दिया गया है। आपको पता होना चाहिए हमारे संविधान निर्माताओं ने आपकी जो भी चुनाव, लोकतांत्रिक चुनाव होते हैं उनमें इन लोगों को भी यहाँ पे अधिकार दिए गए हैं, खास करके इन समूहों के लिए भी कुछ प्रावधान किए गए हैं। तो ये चीज़ बताई गई है कि लोकतंत्रात्मक राजनीति में संख्यात्मक बहुमत को चुनाव के जरिए राजनीतिक शक्ति में संपरिवर्तित कर लेना एक सदा संभव होता रहा है। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि लोकतांत्रिक राजनीति में जिसके पास सत्ता है, पावर है, वो सब कुछ कर सकता है, ये अक्सर होता रहा है। तो यहाँ पर यही देखने को मिलता है इसकी वजह से कि धार्मिक या फिर सांस्कृतिक अल्पसंख्यक वर्ग जो होते हैं ये राजनीतिक दृष्टि से कमजोर होते हैं, भले ही उनकी आर्थिक या सामाजिक स्थिति कैसी भी हो, ये भी देखने को मिलता है। और ये बात बहुत हद तक सही भी है। यानी आप देखते होंगे, देश के भीतर भी देखते होंगे, जब एक बहुसंख्यक समुदाय जो होता है अपने अपने पक्ष में पूरा जनमत संग्रह खड़ा कर लेता है, तो इस समय जो अल्पसंख्यक या इस तरह के जो वंचित समुदाय होते हैं उन्हें वास्तव में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। ये भी स्थिति यहाँ पर क्रिएट हो जाती है और इस वजह से आप देखेंगे एक आंतरिक कलह वाला माहौल यहाँ पर तैयार हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। आप देखेंगे यहाँ पर बताया गया है कि ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष के लंबे वर्षों में भारतीय राष्ट्रवादियों ने भारत की विविधता को मान्यता और आदर देने के अनिवार्य को जो अनिवार्यता को आवश्यक समझा है यहाँ पर। यानी हमने यहीं से विविधता में अनेकता का जो मुहावरा है ये भारतीय समाज के बहुल और विविध स्वरूप को समझने का एक सूत्र बन गया है। यहीं से ये नारा निकला है विविधता में एकता। नहीं, विविधता में अनेकता का जो मुहावरा है यहाँ पर, वो यहाँ पर से आप देखने को आपको मिलेगा यहाँ से। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें और ब्रैकेट में दी हुई हैं, उन पर भी चर्चा कर लेते हैं। यानी धार्मिक अल्पसंख्यकों का तुलनात्मक आकार और विवरण बताया गया है। भारत में अगर हिंदुओं का बहुमत देखें तो 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग हमारी आबादी कितनी है हिंदुओं की, 96.6 करोड़ है। वहीं उनकी संपूर्ण जनसंख्या में प्रतिशत देखें तो 79.8 फीसद प्रतिशत है। यानी कि यानी कि अगर आपके जो अल्पसंख्यक हैं, यानी सबसे बड़ा आपके यहाँ अल्पसंख्यक समुदाय मुस्लिम समुदाय है, उसकी तुलना में हिंदू आबादी छः गुना बड़ी है। लेकिन दिक्कत क्या है हिंदू आबादी में, हिंदू लोग एक समजाति समूह नहीं है, यानी एक पूरी एक समजात नहीं है, बल्कि ये अनेक जातियों में बटे हुए हैं। और उसी तरह से हमारे भारत में पाए जाने वाले अन्य धर्म, उनमें भी ऊंच नीच का भाव यहाँ पर देखने को मिलता है। जैसे आप देखेंगे मुसलमान समुदाय आपके देश का सबसे बड़ा अल्पसंख्यक वर्ग है और 2011 की जो जनगणना है इसके अकॉर्डिंग इनकी जो टोटल पॉपुलेशन है वो 13.8 करोड़ है, यानी पूरी जनसंख्या का 14.2 प्रतिशत है। और सर्वत्र ये फैले हुए हैं, जम्मू कश्मीर में बहुसंख्यक हैं, पश्चिम बंगाल, यूपी, केरल में इनकी काफ़ी बड़े अंतर भी हैं, यानी काफ़ी बड़े इनके निवास वगैरह, काफ़ी बड़ी संख्या भी यहाँ पर रहती है। ईसाइयों की अगर बात करें, यानी कि जो क्रिश्चियन है उनकी बात करें, तो इनकी जनसंख्या 2.78 करोड़ है, यानी संपूर्ण जनसंख्या का 2.3 परसेंट है, सर्वत्र फैले हुए हैं। और ईसाई बहुल राज्यों में आपके कौन कौन से ईसाई बहुल राज्य हैं, ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है। यहाँ पर पूर्वोत्तर क्षेत्र में आपके कुछ राज्य हैं, जैसे नागालैंड हुआ, एटी एट फीसद है, सबसे ज़्यादा ईसाई यहाँ पर हैं। मिजोरम हुआ, मेघालय हुआ, गोवा हुआ, केरल हुआ। यानी अगर आपसे कहीं पूछा जाए कि सब ईसाई बहुल राज्य कौन सा है, तो ईसाई बहुल राज्य आपका नागालैंड है, ध्यान रखना ये। सिखों की बात की जाए तो सिख भी वैसे तो पूरे देश में फैले हुए हैं, इनकी टोटल पॉपुलेशन एक दशमलव सात परसेंट पूरी आबादी का लगभग पूरी आबादी इनकी दो दशमलव एक करोड़ है। और इनका खास करके जो जमाव है वो पंजाब में ज़्यादा है, पंजाब में इनकी संख्या अच्छी खासी है। और इसके अलावा हमारे देश में कुछ और भी धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय हैं, जैसे आपने देखा होगा हमारे यहाँ बौद्ध हैं, यानी बौद्धों की संख्या कितनी है, अस्सी लाख जो है लगभग, ये जैन की बताई गई है। तो ये सब संख्या यहाँ पर जिक्र किया गया है। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं आपके, जैसा कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि भारतीय संविधान निर्माताओं के माइंड में ये चीज़ बहुत पहले से थी, पहले से ही विचार थे कि एक सुदृढ़ संयुक्त राष्ट्र का निर्माण तभी संभव होगा जब जनता के सभी वर्गों को अपने धर्म का पालन करने और अपनी संस्कृति और भाषा का विकास करने की स्वतंत्रता होगी। ये हमारे भारतीय संविधान निर्माताओं के माइंड में बहुत पहले से था। तो इस वजह से हमारे संविधान में आप देखेंगे मौलिक अधिकारों में आपके अल्पसंख्यक समूहों के हितों की रक्षा के लिए यहाँ पर कुछ प्रावधान ऐड किए गए हैं। जैसे अनुच्छेद उनतीस है, भारत के राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के निवासी नागरिकों के किसी अनुभाग को जिसकी अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति है, उसे बनाए रखने का अधिकार होगा। इसके अलावा इन्हें इसी में ही राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि में सहायता करने वाला कोई शिक्षण संस्थान है, इसमें प्रवेश से किसी भी नागरिक को उसके धर्म, मूल वंश, जाति या इनमें से किसी आधार पर वंचित नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद तीस के अकॉर्डिंग इन्हें धर्म या भाषा पर आधारित अपने अल्पसंख्यक जो भी शिक्षण संस्थान है उनकी स्थापना कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ बताया गया है शिक्षा संस्थाओं को सहायता देने में राज्य किसी शिक्षा संस्था के विरुद्ध इस आधार पर विभेद नहीं करेगा कि वह किसी पर्टिकुलर धर्म या भाषा पर आधारित किसी संस्थान है तो इस आधार पर राज्य कोई विरोध भी नहीं करेगा। कहने का मतलब क्या है, मान लीजिए कोई माइनॉरिटी वाला संस्थान है और राज्य की सरकार जो है माइनॉरिटी की ना होकर बहुसंख्यक सरकार वो ये कह दे कि माइनॉरिटी संस्थान को हम कुछ अनुदान वगैरह नहीं देंगे, तो इस तरह की गतिविधि नहीं होगी। तो ये बात यहाँ साफ साफ अनुच्छेद में कही गई है। यानी कि आप यहाँ पर देखते हैं कि भारत में भी किसी भाषा या किसी धर्म को किसी भी समूह पर जोर जबरदस्ती से थोपा जाना राष्ट्रीय एकता को कहीं ना कहीं कमज़ोर करता है। और ये कहीं ना कहीं इस तरह की गतिविधियाँ होती हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारी राष्ट्रीय एकता पर भी एक प्रश्न चिन्ह लगा देती हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी हैं, जैसे विश्व के अन्य स्थानों में आप देखें और वहाँ से कंपेयर करें तो वहाँ से आप ये पाएंगे कि भारत में जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं वो ज़्यादा बेटर हैं। अन्य देशों की अपेक्षा यहाँ का समुदाय यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं उसे सहूलियत मिली हुई है, काफ़ी ज़्यादा सुविधाएं मिली हुई हैं और संविधान में अच्छे से उसे प्रोटेक्टेड भी किया हुआ है। अगली आपकी जो हेडिंग है ये है सांप्रदायिकता, धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्र राज्य।
सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं सांप्रदायिकता की, कि सांप्रदायिकता होती क्या है। देखिए, रोजमर्रा की अगर भाषा में हम सांप्रदायिकता या फिर संप्रदायवाद का अर्थ देखें तो यहाँ पर धार्मिक पहचान पर आधारित आक्रामक उग्रवाद, यानी आक्रामक रूप से आप किसी धार्मिक पहचान को लेकर उग्र हो जाते हैं तो वास्तव में आप सांप्रदायिक हैं। उग्रवाद यहाँ पे बताया गया है, उग्रवाद अपने आप में एक ऐसी अभिव्यक्ति है जो समूह को ही वैध या फिर श्रेष्ठ समूह मानती है। यानी कहने का मतलब क्या है कि सिर्फ हमारा धर्म या हमारा समूह ही श्रेष्ठ है, बाद बाकी सब निम्न है। यहाँ पे वही बताया गया कि अन्य समूहों को निम्न, अवैध अथवा विरोधी समझती है। यानी ये सब चीज़ें आपको मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, यही सब चीज़ें हैं। यहाँ पर जो सांप्रदायिकता का अंग्रेजी भाव है उसका थोड़ा अर्थ अलग निकल कर आता है, बल्कि हमारा जो एशियाई परिप्रेक्ष्य में यानी अपने भारतीय परिप्रेक्ष्य में जो कम्युनल शब्द है उसका भाव कुछ अलग निकल कर आता है। तो यहाँ पर एक बताया गया है कि यह एक अनूठा भारतीय अथवा शायद दक्षिण एशियाई अर्थ है जो साधारण अंग्रेजी शब्द के भाव से भिन्न है। यानी अंग्रेजी भाषा में जो कम्युनल है उस शब्द का अर्थ होता है व्यक्ति की बजाय समुदाय। वहीं यहाँ पर हमारे देश में अगर कम्युनल शब्द इस्तेमाल किया जाता है तो उसका का अर्थ होता है सामूहिकता, और सामूहिकता का अर्थ यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रबल रूप से आवेशित रूप में किया जाता है कि कोई व्यक्ति अगर प्रबल रूप से किसी आवेश में आ जाता है तो उसे हम कम्युनल व्यक्ति कहेंगे। यानी इस आवेश को सकारात्मक दृष्टि से देखा जा सकता है, या देखने वाला सामुदायिकता के प्रति सहानुभूति रखता हो तो इसे सकारात्मक दृष्टि से देख सकते हैं। वहीं नकारात्मक दृष्टि से अगर इसे हम देखते हैं तो यह देखने वाला इसे विरोधी रूप में देख सकता है। तो यहाँ पर ये अपने भारतीय परिप्रेक्ष्य में इसका भाव है। अगर अंग्रेजी में इसका भाव देखें तो अंग्रेजी में कम्युनल का मतलब क्या है, यहाँ पर सीधा सीधा समूह, सीधा सीधा मतलब होता है किसी समूह को इंगित कर रहे हैं हम लोग। लेकिन जब हमारे यहाँ भारत में कम्युनल शब्द का प्रयोग किया जाता है तो इसका मतलब क्या होता है, किसी समूह के आवेश को दर्शाने के लिए हम ये प्रयोग कर रहे हैं कम्युनल शब्द। तो ये यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर कुछ चीज़ें और हैं, जैसे कहा गया है कि इस बात पर बल देना जरूरी है कि सांप्रदायिकता राजनीति से सरोकार रखती है, धर्म से नहीं। देखिए, ध्यान देने वाली बात यह, आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात आज समझने में को मिल रही है कि सांप्रदायिकता जो धर्म के नाम पर चल, चलाई जा रही है, आपके, आपके देश में भी देख रहे हो, अभी वर्तमान समय में भी आप देख रहे हो कि लोग अपने अपने धर्मों को लेकर अपने धर्म का झंडा बुलंद कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर जो वास्तविकता यही है कि इनका सरोकार, जो सांप्रदायिक जितने भी व्यक्ति हैं, इनका सरोकार धर्म से तो है ही नहीं, सीधा सीधा सरोकार इनका राजनीति से है। ये बात यहाँ पर है और ये बात स्पष्ट यहाँ पर इस पैराग्राफ में की भी गई है। यानी संप्रदायवादी धर्म के साथ गहन रूप से जुड़े होते हैं, पर वास्तव में व्यक्तिगत विश्वास और जो संप्रदायवाद है इनमें आवश्यक रूप से कोई संबंध नहीं होता है। यानी कि यहाँ पर कहने का मतलब क्या है कि व्यक्तिगत रूप से इनके जो धार्मिक विश्वास हैं और वहीं संप्रदाय वाले जो विश्वास होते हैं, इनमें कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं होता है। ये बात लेखक महोदय कह रहे हैं। एक संप्रदायवादी श्रद्धालु हो भी सकता है और नहीं भी, वह एवं श्रद्धालु लोग संप्रदायवादी भी हो सकते हैं और नहीं भी। यानी यहाँ पर दोनों बात कही गई है कि हो सकता है संप्रदायवादी जो व्यक्ति है वो अपने धर्म के प्रति आस्था रखता हो, श्रद्धालु भी हो, या फिर यह भी हो सकता है कि श्रद्धालु लोग भी संप्रदायवादी हो सकते हैं या फिर नहीं भी हो सकते हैं, किंतु सभी संप्रदायवादी धर्म पर आधारित एक राजनीतिक पहचान में अवश्य विश्वास रखते हैं। ये बात फैक्ट की बात है।
यानी कि साफ साफ शब्दों में कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कोई एक भक्त है, भक्त हम किसी का नाम एग्जाम्पल नहीं, किसी धर्म का एग्जाम्पल नहीं ले रहे हैं कि मान लीजिए कोई एक भक्त है, यानी कोई एक ए कोई यहाँ पर एंटिटी है उसका कोई भक्त है, यानी ए कोई ऑब्जेक्ट है उसका कोई भक्त है, तो ए जो भक्त है इसका हो सकता है ये संप्रदायवादी बन जाए अपने अपने ऑब्जेक्ट को लेकर, हो सकता है नहीं भी बने। या फिर क्या है, कुछ लोग क्या है अपने आप को ए से बिलोंग करने का दावा करते हैं, कहते हैं भाई हम ए का अनुसरण करते हैं। अब ये भी हो सकता है कि वो ए को ना मानते हो, यानी इस इस संबंधित धर्म को या फिर संबंधित व्यक्ति को ना मानते हो, फिर भी इसका दावा कर रहे हैं कि हम भाई फलाने से बिलोंग कर रहे हैं और उनका फेवर ले रहे हैं। लेकिन हम कहीं ना कहीं संप्रदायवादी जो विचार हैं उनमें सबसे इंपॉर्टेंट विचार एक ये देखते हैं कि इनकी एक अपनी राजनीतिक पहचान बना लेते हैं। जैसे आपने सुना होगा, अब देखिए मैं किसी धर्म का नारा नहीं लगाऊंगा, मुझे मालूम अगर मैं यहाँ पर अगर बोल दूंगा तो यकीन मानिए कमेंट बॉक्स में अखाड़ा बन जाएगा, और मुझे मुझे वो अखाड़ा बनाना नहीं है। आप लोग सब लोग जानते हैं आज वर्तमान समय में जो लोग जिस धर्म को लेकर, जिन लोगों को लेकर, जिन आदर्शों को लेकर बार बार बातें कर रहे हैं, वास्तविकता यह है कि उन्होंने उन आदर्शों के बारे में एक परसेंट भी नहीं पढ़ा है। ये हकीकत है समाज की, ये मैं और आप सब लोग जानते हैं, और जो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं सब अच्छे से समझ रहे हैं कि आज जो जिन लोगों के नाम पर मारपीट आप देखते होंगे, झगड़े लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, उन्होंने उन व्यक्तित्व के बारे में एक परसेंट भी नहीं पढ़ा है। केवल और केवल हवा में, केवल और केवल क्या है, अपनी एक राजनीतिक राजनीतिक पहचान चमकाने के लिए इस तरह की जो बातें हो रही हैं। यानी संप्रदायवादी आक्रामक राजनीतिक पहचान बनाते हैं और ऐसे प्रत्येक व्यक्ति निंदा करने या उस पर आक्रमण करने के लिए तैयार रहते हैं जो उनकी पहचान को साझेदार नहीं होता है, यानी कि जो भी इनकी पहचान के अगेंस्ट जाता है उसके प्रति ये आक्रामक हो जाते हैं। संप्रदायवाद की एक प्रमुख विशेषता उसका यह दावा है कि धार्मिक पहचान अन्य सभी की तुलना में सर्वोपरि होती है। यानी उनका एक विशिष्ट दावा ये देखने को मिलता है जो उनकी धार्मिक पहचान है वो सबसे सर्वोपरि है, यानी कोई किसी भी धर्म से हो, जाति से हो, या फिर अमीर हो, गरीब हो, कोई भी व्यवसाय अपना अपना अपनाता हो, लेकिन उसकी एक पहचान ही होगी। यानी कि वही एक कहावत यहाँ पे अब लिख दी लिख दिया गया है सामने सामने कि सभी हिंदू एक समान है। ये आपने देखा होगा, अक्सर ये बातें करी जाती हैं समाज में, अभी वर्तमान में भी बातें हो रही हैं कि आप कोई भी जात, सब जात धर्म सब एक समान है, गर्व से कहो हम हिंदू हैं, इस तरह की बातें होती हैं। लेकिन अगर आप धरातल पे जाएं, ज़मीनी हकीकत पर जाएं, तो आप पाएंगे एक हिंदू धर्म के भीतर कितनी कुरीतियाँ, कितने विभेद आज भी मौजूद हैं। और आज भी जो दावा किया जाता है कि सभी हिंदू एक हो जाओ, पॉसिबल ही नहीं है। ये ये आप अगर ज़मीनी हकीकत जानते हो तो अच्छे से अवगत होंगे। लेकिन ये सब बातें फिर भी कही जाती हैं, सभी हिंदू एक समान होते हैं, जैसे सभी मुसलमान सिख आदि होते हैं, ये सब बातें आज भी की जाती हैं। अब जैसे यहाँ कुछ चीज़ें के बारे में एग्जाम्पल और दिए गए हैं कि आप देखेंगे कि केरल के हिंदू, मुसलमान और ईसाई आपस में उन सहधर्मियों की तुलना में अधिक समानताएं रखते हैं जो कश्मीर, गुजरात या नागालैंड में निवास करते हैं। यानी कहीं कहीं कुछ समुदायों के बारे में आप देखेंगे कि वो विविध समूह होने के बावजूद भी समरूप होते हैं, एक जैसे दिखाई देते हैं, यानी कि रंग रूप, रहन सहन, पहनावा के अकॉर्डिंग एक जैसे दिखाई देते हैं। जैसे केरल के हिंदू, मुसलमान या ईसाई हैं, ये सहधर्मी हैं तो एक जैसी समानताएं यहाँ देखने को मिल जाएंगी। वहीं कश्मीर, गुजरात या नागालैंड के निवासी उनसे थोड़ा अलग होंगे ये। और इसमें यह भी संभावना, यानी यह इस संभावना को भी नकारता है कि उदाहरण के लिए भूमिहीन कृषि मजदूर यानी कि उद्योगपति आपस में बहुत सी समानताएं रख सकते हैं, लेकिन भले ही उनके विभिन्न धर्मों से संबंधित क्षेत्र यहाँ पे बताया है कि अलग अलग क्षेत्रों से बिलोंग करते हो, इससे ये भी यहाँ पर पॉसिबल है। यानी कहने का मतलब क्या है, ये भी हो सकता है कि विभिन्न समूहों को, विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग जो है दिखने में एक जैसे हों, समरूप हों, उनके रीति रिवाज, उनके आचार विचार सेम हों। वहीं ये भी हो सकता है कि अलग अलग धर्मों से आने वाले जो लोग हों, अलग अलग धर्मों से आने वाले जो कुछ विशिष्ट वर्ग के लोग हों, वो आपस में आकर एक अपना एक समूह बना लें, ये भी हो सकता है। ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। भारत में संप्रदायवाद वास्तव में एक विशेष मुद्दा बन गया है। यहाँ पर सांप्रदायिक दंगों के दौरान लोग अपने अपने समुदायों के पहचानहीन सदस्य बन जाते हैं। ध्यान देने वाली बात यह, यहाँ लिखा है पहचानहीन, यानी कहने का मतलब क्या है, कभी कभी क्या होता है, दंगे फसाद जब होते हैं, ऐसे भी कुछ लोग आपको देखने को मिल जाएंगे जो कभी सांप्रदायिक नहीं रहे हैं, लेकिन दंगे के दौरान क्या होता है, अचानक से वो अपने अपने समुदाय को ज्वाइन कर लेते हैं। मान लीजिए कोई हिंदू खेमे में चला जाएगा, कोई मुस्लिम खेमे में चला जाएगा, जबकि उनका लेना देना नहीं है, इन इन समूहों से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन दंगे के दौरान वो लोग भी चले जाते हैं। यानी ये लोग अपने अभिमान की पूर्ति एवं अपना पाला बचाने के लिए अन्य समुदायों के सदस्यों को मार डालने, उनके साथ बलात्कार करने और लूटपाट को ये तैयार हो जाते हैं। यानी कि ये सब ये क्या आप करते हैं, कहीं ना कहीं अपने अभिमान, अपने एक घमंड के लिए, अपने घमंड को लेकर, एक गुस्से को लेकर, इनका मतलब कोई मतलब नहीं रहा है किसी समूह से लेकर, ना हिंदूवादी समूह से लेकर संबंध रहा है इनका, ना ही मुस्लिम समूह से संबंध रहा है, लेकिन ऐसी परिस्थिति के दौरान ये क्या करते हैं, अपने आप उनके सदस्य बन जाते हैं। और जिस तरह के ये समूह कह रहे हैं, समूहों में बातें चल रही हैं कि भाई दूसरे समूह को मार डालिए, उनके साथ बलात्कार कीजिए, ये कीजिए, वो कीजिए, तो ये लोग अपने आप करने लग जाते हैं। ये आपके भारत में भी देखने को मिला है, आपके खास खास करके जो सिख दंगे हुए हैं उस दौरान देखने को मिला है। गोधरा के बाद, यानी गोधरा कांड गुजरात में हुआ, गुजरात में जो दंगे हुए हैं उसके बाद ये देखने को मिला है, तो उसके आधार पर ये बात बताई गई है। <coughs> यानी आमतौर पर आप देखते हैं कि ऐसे घृणित कार्यों का औचित्य दर्शाने के लिए कहा जाता है कि हम तो अपने सहधर्मियों के अन्यत्र या पहले कभी किए गए कत्लों या अपमानों का बदला ले रहे हैं। इस तरह की ये बातें यहाँ पर कही जाती हैं कि हमारे समुदाय के लोगों के साथ पहले अत्याचार हुए हैं, इस वजह से हम बदला ले रहे हैं। इस तरह की बातें आज भी कही जाती हैं। यानी आप देखेंगे कि प्रत्येक धार्मिक समुदाय ने न्यूनाधिकार या अधिक मात्रा में हिंसा की मार सही है, चाहे कोई सा समुदाय हो, हिंदू समुदाय हो, मुस्लिम समुदाय हो, बौद्ध या सिख, कोई भी समुदाय हो, हर समुदाय ने कहीं ना कहीं हिंसा की मार झेली है, किसी ने कम झेली है, किसी ने ज़्यादा झेली है। हालांकि अल्पसंख्यक समुदायों के लिए इसका मानसिक आघात आनुपातिक दृष्टि से बहुत अधिक रहा है। यानी अगर हम आनुपातिक दृष्टि से अल्पसंख्यकों के साथ होने वाला अत्याचार देखें तो उसकी उसकी मात्रा कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिलेगी। पहली बात तो उनके साथ राजनीतिक रूप से शोषण होता है, कहीं ना कहीं उनका जो मानसिक शोषण भी होता है, यानी कि उन्हें, उनके बच्चों को, उनके अभिभावकों को तमाम तरह की प्रताड़नाएं झेलनी पड़ती हैं समाज में। इन सब के बावजूद ये दंगे फसाद होते हैं तो और ज़्यादा दिक्कत होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर सांप्रदायिक दंगों के लिए सरकार को किसी हद तक जिम्मेदार ठहराया जाए तो कोई भी सरकार या सत्ताधारी दल इस मामले में निर्दोष होने का दावा नहीं कर सकता है। यानी हर सरकार, हर पार्टी कहीं ना कहीं दंगों में अपनी राजनीति की रोटियां सेंकती है, ये भी देखने को मिला है। आपके समकालीन सबसे ज़्यादा आघातकारी दो उदाहरण देखने को मिलेंगे तो दिल्ली वाला 1984 में जो सिख विरोधी दंगा हुआ, ये कांग्रेस के राज में हुआ है, साफ साफ पार्टियों के नाम लिखे हुए हैं।
देखिए, आप लोग मुझे नहीं घेरेंगे, पहली बात आप समझ लीजिए। किसी मुद्दे को लेकर मैं आपसे बार बार हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, और मैंने पॉलिटी पढ़ाई थी वहाँ पर भी मैंने रिक्वेस्ट की थी। खास करके अभी जो माहौल चल रहा है मुझे भी मालूम है आप किसी ना किसी पार्टी के सदस्य जरूर होंगे, हो सकता है आप इस बात को सुनकर एकदम उग्र हो जाएं। उग्र नहीं होना है, सारी की सारी बातें आपकी किताब में लिखी हैं। अगर आपको जंग लड़नी है किताब से लड़ें, किताब के राइटर से लड़ें, पब्लिकेशन से लड़ें, खास करके आप जो NCERT वाले हैं उनके खिलाफ लड़ें। मुझसे लड़ने से कोई फायदा नहीं है। तो व्यर्थ में आप अगर इस तरह का कृत्य करते हैं तो मैं आपको तत्काल ब्लॉक कर दूंगा, हो सकता है आप पर कानूनी कार्रवाई भी करूं। तो ये बात मैं पहले भी बोल चुका हूं और आज भी बोल रहा हूं। तो यहाँ पर वही देखने को मिलता है हमें कि दिल्ली में 1984 के सिख विरोधी जो दंगे हुए हैं उसमें कांग्रेस का राज था। वहीं 2002 में आप देखेंगे गुजरात में मुस्लिम विरोधी जो हिंसा हुई है वहां पर आपकी जो है भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी का शासनकाल था। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी पार्टी हो वो भी दूध की धुली नहीं है। हर पार्टी के काल में आप देखें कोई ना कोई दंगे जरूर घटित हुए हैं और वहां पर अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकी गई हैं। हालांकि भारत का इतिहास बिल्कुल साफ नहीं है। भारत में आप देखेंगे स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भी सांप्रदायिक दंगे होते रहे हैं और ये सांप्रदायिक दंगे जो है अंग्रेजों की वजह से हुए हैं। अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति अपनाई है, इस वजह से इस तरह के यहाँ पर ये दंगे आपको देखने को मिलेंगे। यानी अंग्रेजों ने खुद जानबूझ के दंगे करवाए हैं ताकि लोग बटे रहें और बटने से क्या होगा, अंग्रेजों को लाभ मिलता रहा। दरअसल यदि हम धार्मिक, सांस्कृतिक, क्षेत्रीय अथवा नृजातीय संघर्षों के उदाहरण खोजना खोजना चाहें तो वे हमारे इतिहास के लगभग प्रत्येक काल में आपको मिल जाएंगे। लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारे यहाँ धार्मिक बहुलवाद की भी एक लंबी परंपरा रही है, जिसमें शांतिपूर्ण सहअस्तित्व से लेकर वास्तविक अंतर्मिश्रण या समन्वयवाद शामिल है। यानी कि हमारे यहाँ अगर हम पूरा कालक्रम उठा के देखें, आज से लगभग हज़ार साल पहले, पंद्रह सौ साल पहले उठा कर देखें, आपको जातीय संघर्ष या धार्मिक संघर्ष हर जगह देखने को मिल जाएगा। लेकिन फिर भी आप ये पाएंगे हमारे यहाँ ये सब होने के बाद भी हमारे यहाँ धार्मिक बहुलवाद रहा है, यानी कि एक से ज़्यादा धर्म हमारे देश में रहे हैं और सह अस्तित्व के साथ रहे हैं। किसी न किसी की भावनाओं का अनादर भी नहीं किया, आदर भी नहीं किया है, नहीं यानी अनादर नहीं किया है, यानी आदर किया है, यानी एक दूसरे का सम्मान किया है। ये भी हमारे यहाँ देखने को मिलेगा। हालांकि दंगे दंगे फसाद, छुटपुट घटनाएं, मारपीट घटनाएं, ये सब चलती रही हैं, लेकिन फिर भी हमें ये देखने को मिलेगा। तो ये हमारे यहाँ सांप्रदायिकता वाले टॉपिक में बताया गया है। अगली अब हेडिंग हमारी इसी में ही है, धर्मनिरपेक्षतावाद वास्तव में होता क्या है। देखिए, धर्मनिरपेक्षतावाद का जो उदय हुआ है वास्तव में जो संप्रदायवाद है इसके विरोध में हुआ है। और आप देखेंगे कि विरोधाभास स्वरूप धर्मनिरपेक्ष और धर्मनिरपेक्षतावाद शब्दों को स्पष्ट रूप से परिभाषित करना वास्तव में इन्हें बहुत कठिन है। हालांकि ये भी उतने ही विवादास्पद हैं, यानी कि इनका उदय तो हो गया, धर्मनिरपेक्षतावाद वाला जो कॉन्सेप्ट है वो निकल कर तो आ गया संप्रदायवाद के विरोध में, लेकिन इसको डिफाइन करना वास्तव में अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है कि हम किसको धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा माने। वास्तव में धर्मनिरपेक्षता या धर्मनिरपेक्षतावाद सामाजिक और राजनीतिक सिद्धांत में प्रस्तुत सर्वाधिक जटिल शब्दों में से एक है। हालांकि तमाम लोगों ने अपने अपने यहाँ पर तर्क दिए हैं, तमाम लोगों ने अपनी अपनी परिभाषाएं से परिभाषित करने का प्रयास भी किया है।
यानी कि ये सब हम देखेंगे कि जो धर्मनिरपेक्षता की आड़ में कहीं कहीं हमें देखने को मिलेगा कि तमाम लोगों ने अपनी राजनीतिक सत्ता, जैसे बताया है कि धार्मिक और राजनीतिक सत्ता के पृथक्करण ने पश्चिम के सामाजिक इतिहास में एक बड़ा मोड़ ला ला दिया था। यानी कि ये जो धर्मनिरपेक्षता वाला कॉन्सेप्ट है ये पाश्चात्य संदर्भ में निकल कर आया है और पाश्चात्य संदर्भ में निकल कर आने की वजह से आप देखेंगे कि वहाँ पर जो ऐतिहासिक परिवर्तन हुआ है उस परिवर्तन को यहाँ पर दर्शाने की कोशिश की गई है। यानी कि वहाँ पर जो पृथक्करण की राजनीति स्टार्ट हुई, यानी यह पृथक्करण धर्मनिरपेक्षीकरण या फिर जनजीवन से धर्म के उत्तरोत्तर पीछे हटते जाने की प्रक्रिया से संबंधित था। नहीं, पाश्चात्य कल्चर में आप देखेंगे, जैसे अमेरिका की स्थिति देख लें, अमेरिका की स्थिति में यह है कि अमेरिका में कॉन्सेप्ट है वहाँ का, उनके संविधान में है कि वो लोग धर्म में कुछ भी हस्तक्षेप नहीं करेंगे और धर्म जो है गवर्नमेंट के मामले में, यानी राज्य के बारे मामले में या संविधान के मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगा। यानी कि अमेरिका वालों को बिल्कुल मतलब नहीं है कि धर्म में क्या चल रहा है, कोई कितना भी पाखंड चलता रहा है, पाखंड कितना भी चलता रहे, अमेरिका का संविधान उसे बिल्कुल भी प्रतिबंधित नहीं करेगा। जबकि भारत में ऐसा नहीं है। ध्यान देने वाली बात यह है कि भारत में क्या है, भारत में हमने जो अपना धर्मनिरपेक्षता वाली सोच है वो इस तरह से हमने गढ़ी है कि यहाँ पर जो धर्म में मौजूद कुरीतियाँ हैं उसका अक्सर हमारे संविधान ने विरोध किया है, धर्म में जो अच्छी बातें हैं उसका समर्थन किया है। हमारे भारत का सिद्धांत कुछ ऐसा है और इसी अनुरूप हमने अपने देश में कुछ प्रावधान भी बनाए हैं, संवैधानिक प्रावधान भी बनाए हैं ताकि लोगों के साथ भेदभाव ना हो। जबकि अमेरिका में या पाश्चात्य दर्शन में आप देखें या फिर पाश्चात्य में और भी देश देखें आप, तो वहाँ पर स्थिति ये है कि राज्यों ने अपने संविधान को धर्म से बिल्कुल पृथक कर लिया। उन्होंने हाथ जोड़ लिए हैं कि भाई हम धर्म में कुछ भी टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, जो चल रहा है वो चलने दीजिए। जबकि हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ पर वही बताया गया है क्योंकि अब धर्म को एक अनिवार्य दायित्व की बजाय स्वैच्छिक व्यक्तिगत व्यवहार के रूप में बदल दिया गया था। यानी पाश्चात्य कल्चर में आप देखेंगे कि यहाँ पर भी धर्म को एक स्वैच्छिक व्यक्तिगत व्यवहार के रूप में जाना जाता है और इसी रूप में ये लोग ये मानते थे कि भाई जिसकी इच्छा है वो उस धर्म का पालन करे, हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे। धर्मनिरपेक्ष और धर्मनिरपेक्षता के भारतीय अर्थों में उनके पश्चिमी भावार्थ तो शामिल हैं ही हैं, लेकिन उनमें कुछ और भावार्थ भी यहाँ पर जुड़ गए हैं। यानी हमने पश्चिम के जो भावार्थ हैं, पश्चिम के जो अर्थ हैं धर्मनिरपेक्षता के, उसको तो हमने ग्रहण किया ही किया है, साथ ही साथ हमने कुछ अपने अपनी जरूरतों के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे भाव जोड़े हैं। रोजमर्रा की भाषा में आप देखें, धर्मनिरपेक्ष का सर्वाधिक सामान्य प्रयोग सांप्रदायिक, यानी जो सांप्रदायिक दंगे वगैरह होते हैं, इनके विलोम के रूप में किया जाता है, इसके विपरीत किया जाता है। यानी एक धर्मनिरपेक्ष व्यक्ति या राज्य वह होता है जो किसी एक धर्म को या फिर अन्य धर्मों की तुलना में उसका पक्ष ना ले। यानी कहने का मतलब क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य उसे वह माना जाता है वो किसी एक धर्म का फेवर ना करे, ठीक है, ये बात बताई गई है। लेकिन ये नहीं है कि अपने भारतीय जो आपकी धर्मनिरपेक्षता है उसमें अर्थ ये है कि आपका मतलब ये नहीं है धर्मनिरपेक्षता धार्मिक उग्रवाद का विरोधी भाव है, इसमें धर्म के प्रति विद्वेष का भाव होना जरूरी नहीं होता है। यानी यहाँ पर हम देखेंगे अगर आप धर्मनिरपेक्ष हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि हर धर्मों से आप नफरत करेंगे, नहीं।
आप आदर करेंगे उनका। यहाँ पर भाव ये आ जाता है, यानी राज्य और धर्म के पारस्परिक संबंधों की दृष्टि से अगर देखें तो धर्मनिरपेक्षता का यह भाव सभी धर्म के प्रति समान आदर का द्योतक होता है, न कि अलगाव या दूरी का। समझने वाली बात यह है कि धर्मनिरपेक्ष होने का मतलब ये नहीं है कि आप धार, जो धार्मिक व्यक्ति उससे आप नफरत करें। जैसा कि आज आज के समय में हो रहा है, तमाम लोग क्या हो रहा है, धर्म के नाम से लोगों से नफरत करने लग रहे हैं। लेकिन हमारी भारतीय जो धर्मनिरपेक्षता है उसमें साफ साफ कही बात कही गई है, आपको नफरत नहीं करनी है बल्कि उनका आदर करना है। बेशक आप नहीं मानते लेकिन उनका आप असम्मान नहीं करेंगे। जैसे आज के समय में आप देखते होंगे तमाम जगह तमाम घटनाएं सामने आई हैं निकलकर कि किसी ने भगवान की मूर्ति पर जाकर कुछ अभद्र हरकत की है, कुछ गंदी हरकत की है, तमाम वीडियो वायरल होते हैं। तो ऐसे वो लोग हैं जो धर्म से बिलोंग नहीं करते लेकिन फिर भी इस तरह की हरकतें करते हैं। अपने आप को किसी एक विशेष समुदाय से कहते हैं कि भाई हम इस समुदाय से हैं, हम धर्मनिरपेक्ष बन रहे हैं। ये धर्मनिरपेक्ष नहीं है, क्योंकि भारतीय धर्मनिरपेक्षता यही कहती है आपको आदर करना है। बेशक आप पालन ना करें लेकिन लेकिन आप उसे ठेस भी नहीं पहुंचाएंगे, ये बात आप कही गई है। तो जैसे आपके भारत में इस चीज़ को लेकर आप देखेंगे, उदाहरण के लिए धर्मनिरपेक्ष भारतीय राज्य सभी धर्मों के त्योहारों के अवसर पर सार्वजनिक छुट्टी घोषित करता है। ये हमारे भारत में होता है। होली, दिवाली, ईद, जो भी त्यौहार हो सभी के लिए छुट्टी दी जाती है। ऐसा थोड़ी ना है कि हिंदू त्योहारों पर मुस्लिम व्यक्ति को छुट्टी ना मिले या मुस्लिम त्योहारों पर हिंदी हिंदू व्यक्ति को छुट्टी ना मिले, सभी को एक साथ मिलती है। तो ये आप देखेंगे पाश्चात्य भाव के राज्य के सभी धर्मों से दूरी बनाए रखने और भारतीय भाव के राज्य के सभी धर्मों को समान आदर देने के कारण दोनों के बीच तनाव की तरह एक कठिन स्थिति पैदा हो गई है। जैसा कि आप जानते हैं पाश्चात्य भाव में क्या है कि उन्होंने दूरी बना ली है, जबकि हमने दूरी नहीं बनाई है, हमने बाकायदा उनका सम्मान किया है, उनका आदर किया है और धर्मों का संपोषण भी किया है। हमारे यहाँ देखने को मिलेगा। जैसे हमारे यहाँ ये भी देखने को मिलता है कि क्या कई कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि भाई आपकी भारतीय धर्मनिरपेक्षता कैसी धर्मनिरपेक्षता है। हमारे यहाँ तो हज के लिए सब्सिडी दी जाती है, या फिर अमरनाथ यात्रा होती है, तिरुपति तिरुमाला मंदिर की जो जो भी प्रबंध है उन सब के लिए सहायता भी दी जाती है, ये भी हमारे यहाँ होता है। तो कई बार जो समाजशास्त्री प्रश्न पूछते हैं, क्या एक धर्मनिरपेक्ष राज्य हज यात्रा के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करें, या फिर तिरुपति तिरुमाला मंदिर परिसर के प्रबंध को देखें, या फिर हिमालय की तीर्थ यात्राओं के लिए सहयोग या सहायता दें, जैसे अमरनाथ यात्रा हिमालय में ही होती है, ये बात आप जानते हैं। इसके अलावा कुछ लोग ये भी कहते हैं कि क्या स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती और अंबेडकर जयंती को छोड़कर बाकी सभी धार्मिक पर्वों की छुट्टियां खत्म कर दें। ये भी लोग कहते हैं कि भाई धर्मनिरपेक्षता होने का मतलब ये है कि केवल हमारे ये राष्ट्रीय त्यौहार यही माने जाएं, बाद बाकी त्यौहार ये सब खत्म कर दिए जाएं। या फिर ये भी हो सकता है कुछ लोगों के मन में ये भी विचार आता है कि क्या एक धर्मनिरपेक्ष राज्य गौवध पर प्रतिबंध लगा दे, क्योंकि गाय एक विशेष धर्म के लिए पवित्र होती है। क्या या ये एक प्रश्न ये भी उठता है कि यदि वह ऐसा कर दे तो क्या वह सूअरों, जो सुअर होते हैं आपके पिग पिगलेट बोले जाते हैं, उनकी हत्या पाबंदी लगा दे, क्योंकि एक दूसरे धर्म में सुअर का मांस खाने की मनाही है। सेना, कुछ लोग ये भी प्रश्न पूछते हैं यदि सेना में सिख सिपाहियों को लंबे केस रखने और पगड़ी पहनने की अनुमति दी जाए तो क्या हिंदू सिपाहियों को अपनी सिर मुड़ाने और मुस्लिम सिपाहियों को अपनी दाढ़ी बढ़ाने की इजाज़त दी जाए।
तो ये सारे जो प्रश्न हैं वास्तव में इनका विवाद, इनका समाधान खोजना आज भी बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है और कई बार इनको लेकर आप देखते होंगे एक लंबी बहस, एक लंबी डिबेट स्टार्ट हो जाती है। लेकिन अपने भारतीय संविधान की अगर हम बात करें तो हमने ये सब प्रश्न होते हुए, ये सारे प्रश्नों के उत्तर आज भी क्लियर नहीं है, लेकिन ये सब प्रश्न होते हुए हमने अपने यहाँ कह सकते हैं जो धर्मनिरपेक्षता है उसको इस हिसाब से समायोजित किया है कि हमारे यहाँ दिक्कतें क्रिएट हो ही नहीं पाती हैं, इस तरह की जो है विवाद लंबे लंबे नहीं बन पाते हैं। इस तरह से हमने अपने संविधान की रचना की है। यहाँ पर भारतीय राज्य द्वारा धर्मनिरपेक्षता के लिए प्रतिबद्ध होने और साथ साथ अल्पसंख्यकों के संरक्षण का वचन दिए जाने के बीच तनाव के कारण भी कुछ अन्य प्रकार की जटिलताएं यहाँ पर उत्पन्न हो जाती हैं। यानी कि एक ओर तो भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्षता का दावा कर रहे हैं और वहीं कुछ और अल्पसंख्यकों के लिए संरक्षण दे रहे हैं, तो ऐसे बहुसंख्यक समुदाय बार बार मांग उठाता है, आप उनके लिए ऐसा कर रहे हैं तो हमारे लिए भी कीजिए। कई बार होता है, कई बार आपने देखा होगा कुछ खास जो धार्मिक समुदाय से बिलोंग करते हैं, जैसे सिख से बिलोंग करते हैं, मुस्लिम से बिलोंग करते हैं, तो उन्हें अपनी संसद बनाए रखने का अधिकार है। तो इस बात को लेकर हिंदू छात्र विरोध करते हैं, कई बार करते हैं। हिंदू छात्र कहते हैं भाई हम भी तिलक लगाएंगे, हम भी जो है हनुमान चालीसा जो भी पढ़ेंगे, आप हमें भी अनुमति दीजिए। इस तरह की बातें होती हैं, आपने हर जगह देखी होंगी। तो कई बार क्या होता है, ये मामले जो होते हैं एक राजनीतिक तूल पकड़ लेते हैं। राजनीतिक तूल का मतलब जानते हो कि राजनीतिक विषय का मुद्दा बन जाते हैं। तो वही चीज़ें यहाँ बताई गई हैं। और ऐसे में कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ राजनीतिकवादी यहाँ पर कुछ को संरक्षण दे देते हैं, कुछ के साथ यहाँ पर पक्षपात करते हैं। तो ऐसे में एक तुष्टिकरण का आरोप लगता है। तुष्टिकरण का मतलब होता है कि आपने मुस्लिम वोट यहाँ पे बटोर लिए, आपने हिंदू वोट ऐसा करके अपने अपने खेमे में हिंदू वोट बटोर लिए। तो इस तरह की तुष्टिकरण की राजनीति का आरोप आरोप प्रत्यारोप लगता है। और खास करके यूपी बिहार में ये एक आम बात है, यूपी में तो एक आम बात है तुष्टिकरण की राजनीति होना। इसके बारे में सुना भी होगा आपने कि भाई आप किसी एक धर्म के लोगों को आप ज़्यादा मान्यता या, या उन्हें ज़्यादा सहूलियत दे देते हैं तो वो लोग आपके फेवर में वोट डाल देते हैं, आपकी पार्टी की सरकार बन जाती है, ये देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। इसके अलावा विरोधी यहाँ पर ये तर्क देते हैं इस प्रकार की धर्मनिरपेक्षता अल्पसंख्यकों के मत प्राप्त करने या उनसे अन्य प्रकार का समर्थन लेने के लिए उन्हें अपने पक्ष में लाने का एक बहाना मात्र है। यानी इस तरह की जो आप प्रयास कर रहे हैं, यानी अल्पसंख्यकों को सहूलियत पहुंचा रहे हैं या बहुसंख्यकों को आप दबा रहे हैं, तो ये प्रयास क्या इसलिए किए जाते हैं वोट बैंक की राजनीति के लिए। साफ शब्दों में ये सब प्रयास जो है वोट बैंक की राजनीति के लिए किए जाते हैं। ये चीज़ें यहाँ बताई गई हैं। आप देखेंगे इस प्रकार के विवादों का समाधान उस समय और भी कठिन हो जाता है जब राजनीतिक दल या फिर सामाजिक आंदोलन अपने निहित स्वार्थों के कारण उन्हें हल नहीं होने देते, बल्कि उन्हें बनाए रखना चाहते हैं। यानी कई बार ये जो विषय हैं धर्मनिरपेक्षता वाले विवाद, ये और ज़्यादा और ज़्यादा कह सकते हैं जटिल जटिल हो जाती हैं जब इन पर राजनीतिक रोटियां सेकी जाती हैं और साफ साफ इन पर वोट मांगे जाते हैं, यानी इन पर अपनी सरकार बनाने की सोची जाती है, तो ये और ज़्यादा जटिल बन जाते हैं। हाल के समय में सभी धर्मों के सांप्रदायवादियों ने गतिरोध बनाए रखने में योगदान दिया है। गतिरोध का मतलब है क्या, एक गैप क्रिएट करने में एक बहुत बड़ा योगदान आपके हाल के समय के जितने भी धर्म वाले हैं सबका है, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, सबने अपने अपनी यहाँ पर गतिरोध तैयार किया है।
यानी कि अब यह अब भी सच है कि भारत का संविधान और कानूनी संरचना विभिन्न प्रकार के संप्रदायवाद द्वारा उत्पन्न की गई समस्याओं से निपटने के लिए काफ़ी प्रभावकारी साबित हुई है। हालांकि आप देखेंगे कितना भी गतिरोध तैयार हो जाए, कितना भी जटिल पृष्ठभूमि तैयार हो जाए, लेकिन फिर भी आपको मानना संविधान ही है। ये बात आप सब लोग याद रखें, किसी भी धर्म के अनुयायी हो, आप कितना भी यहाँ हल्ला मचा लें, कितना भी आप जो है अपने धर्म धर्म चिल्ला लें, लेकिन आपको एंड में संविधान ही मानना है। अगर आप संविधान के बारे में अवगत हैं, आपने बिपिन चंद्रा जी की किताब है आज़ादी के बाद भारत, अगर आपने वो पढ़ी है तो I hope आपके माइंड में बहुत सारी बातें, आप बहुत सारे विचार क्लियर होंगे। स्वतंत्र भारत की जो प्रथम पीढ़ी के नेता थे उनमें से अधिकतर जो लोग ये कहते नहीं हैं कि भाई आज दलितों को अधिकार दे दिया गया, आरक्षण दे दिया गया, हम लोग होते तो ऐसा नहीं होता, हम लोग होते तो जो अल्पसंख्यकों को अधिकार दिए गए वो नहीं मिल पाते क्योंकि अल्पसंख्यकों को बहुत ज़्यादा अधिकार दे दिए। उन लोगों को ये बात ध्यान से अब जान लेनी चाहिए कि उस समय जो संविधान बनाने वाले लोग थे उसमें 98% लोग जो थे सवर्ण जातियों के लोग थे, नहीं अट्ठानवे फीसद लोग जो है, 98% लोग जो थे वो सवर्ण जातियों से बिलोंग करते थे। और ये बात हकीकत है, अगर आप पूरा लिस्ट उठाकर देखें तो आप खुद पाएंगे। तो यहाँ वही बताया गया है कि स्वतंत्र भारत की प्रथम पीढ़ी के नेताओं ने, जो अधिकतर हिंदू और उच्च जातियों से थे, एक लोकतांत्रिक संविधान के द्वारा शासित एक उदार धर्मनिरपेक्ष राज्य का वर्णन किया है। यानी उन लोगों ने भी माना है कि भाई धर्मनिरपेक्ष राज्य बनना चाहिए। भाई वो तो हिंदू थे सब लोग, वो तो कर सकते थे कि हिंदू राष्ट्र बनेगा, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? तो उसके पीछे उनका कुछ तो कारण रहा होगा, कुछ विचार विमर्श तो हुआ होगा। तो आज जो लोग ये कहते हैं कि नहीं उस समय बहुत बड़ी भूल हुई, भूल नहीं हुई, उन लोगों ने बहुत सोच विचार कर, वो सोच समझ कर जो है इनके लिए प्रावधान रखे थे, वो प्रावधान आज भी आपके संविधान में निहित है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि राज्य की कल्पना की गई है। जो राज्य के बारे में जो कल्पना जो है वो बताया गया है कि तदनुसार एक ऐसे राज्य की कल्पना की गई है जो सांस्कृतिक दृष्टि से तटस्थ हो। एक ऐसे राष्ट्र की भी कल्पना की गई जो सभी नागरिकों का एक समावेशात्मक भूभागी राजनीतिक समुदाय हो। यानी कि हमारे यहाँ हमारे जो संविधान निर्माता हैं उन्होंने ऐसे एक राज्य की कल्पना की जो सभी नागरिकों को समावेशी प्रगति के आधार पर समावेशात्मक प्रगति हो, जिसकी यहाँ पर सभी नागरिक यहाँ पर अपना जीवन यापन कर सकें, रह सकें। यानी राष्ट्र निर्माण को मुख्य रूप से आर्थिक विकास और सामाजिक रूपांतरण की राज्य चालित प्रक्रिया के रूप में इन्होंने देखा उस समय। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, तो ये हमारे संविधान निर्माताओं की एक बहुत बड़ी खूबी रही है उस समय की। अब आपकी यहाँ पर अगली हेडिंग है राज्य और नागरिक समाज, इसके बारे में हम जानेंगे। वैसे तो हम राज्य के बारे में ऊपर एक लंबी चर्चा कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि नागरिक समाज का उदय कैसे हो गया है। आपने अक्सर पढ़ा होगा कि जो नागरिक है, नागरिक वाला जो कॉन्सेप्ट है या नागरिक समाज का उदय हुआ है, वो वास्तव में लोकतांत्रिक राष्ट्रों में हुआ है, प्रजातांत्रिक राष्ट्रों में नहीं हुआ है। प्रजातांत्रिक राष्ट्र जो होते हैं जिसमें किसी राजा का शासन होता है, तो वहां पर लोग नागरिक नहीं होते हैं बल्कि प्रजा के रूप में जाने जाते हैं, क्योंकि वहां पर लोगों को अपने अधिकारों के लिए अपनी आवाज़ उठाने का वहां पर मौका नहीं मिलता है। लोकतंत्र में क्या है, लोकतंत्र में यहाँ पर जो लोग नागरिक होते हैं वो अपने अधिकारों के लिए आवाज़ यहाँ पर बुलंद कर सकते हैं। तो इसलिए अंतर है, यानी प्रजातांत्रिक में और नागरिक में यहाँ पर जमीन आसमान का अंतर है, वो मैंने आपको बता दिया है।
जब एक राष्ट्र में सांस्कृतिक विविधता के प्रबंध की बात आती है तो राज्य वास्तव में एक अत्यंत निर्णायक संस्था के रूप में यहाँ पर ले लेता है। यानी अक्सर आप देखेंगे जब भी देश में कोई सांस्कृतिक विविधता का प्रबंध करने की बात आती है तो ऐसे में राज्य की भूमिका यहाँ पर सर्वोपरि हो जाती है और राज्य की भूमिका ही यहाँ पर तय करती है कि किस तरह से यहाँ पर इस सांस्कृतिक विविधता को समावेशित किया जाएगा। हालांकि यह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करने का दावा करता है, पर यह राष्ट्र और उसके लोगों से हटकर अपनी स्वतंत्र स्थिति भी बना सकता है। देखिए यहाँ पर जो राज्य शब्द का अभिप्राय क्या है, वास्तव में सरकार से, केंद्रीय सरकार से है। कभी-कभी स्थिति एक ये भी क्रिएट हो जाती है कि जो राज्य, यानी राज्य से यहाँ पर संदर्भ राज्य का हम दे रहे हैं, राज्य में हम यहाँ सरकार की बात कर रहे हैं, तो सरकार कभी-कभी ये भी करती है कि अपने देश में रहने वाले विभिन्न सांस्कृतिक विविधता वाले समूहों को एकजुट, उनको जो है नियंत्रित करने के लिए, उनको प्रबंधित करने के लिए एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देती है जहां पर वो इन सब के ऊपर एक कह, कह सकते हैं इनके ऊपर आके बैठ जाती है, आसीन हो जाती है। इस हद तक कि राज्य संरचना, विधानमंडल, अधिकारी तंत्र, न्यायपालिका, सशस्त्र सेनाएं, पुलिस और राज्य के अन्य लोगों से पृथक हो जाते हैं और यह सत्तावादी बनने की संभाव्यता रखता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि जब कोई पार्टी इस तरह की विचारधारा से प्रेरित होती है तो वो वास्तव में सत्तावादी बन जाती है, यानी कि वो विधानमंडल को भी अपने अधीन कर लेती है, जितनी नौकरशाही है उसको भी अपने अपने ओर खींच लेती है, न्यायपालिका पर भी कब्जा जमा लेती है, सशस्त्र सेना वगैरह, यानी जो भी सरकार के विभिन्न अंग हैं, सरकार में सरकार को सहयोग करने वाली जो भी इकाइयां हैं वो उन सब पर कब्जा जमा लेती है और ऐसे करके सत्तावादी जो है बन बैठती है। और जो सत्तावादी राज्य है, वास्तव में सत्तावादी राज्य एक लोकतांत्रिक राज्य नहीं होगा। ये अक्सर देखने को मिला है कि तमाम लोकतांत्रिक देशों में इस तरह की सत्तावादी लोग शामिल हो गए हैं। सत्तावादी लोगों के आने से क्या हुआ है, पूरा लोकतंत्र का जो ढांचा है वही यहाँ पर कह सकते हैं एकदम गड़बड़ा गया है, एकदम जो कह सकते हैं चूर चूर हो गया है। भारत में भी ये स्थिति क्रिएट हुई है, ऐसा नहीं है भारत में इससे दूर रहा है। भारत में 1975 की इमरजेंसी इसी सत्तावादी हनक का परिणाम है। अभी आप आगे इसके बारे में पढ़ेंगे तो हमारे यहाँ भी ये सिचुएशन क्रिएट हुई है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि एक सत्तावादी राज्य लोकतंत्रात्मक राज्य का विपरीत होता है और एक सत्तावादी राज्य में लोगों की आवाज़ नहीं सुनी जाती है और जिनके पास शक्ति होती है वह किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं होते। खास करके जब उस समय कांग्रेस शासन था और उस समय जब आपातकाल लगाया गया था तब की सिचुएशन के बारे में इसमें जिक्र किया गया है। तो ये बिल्कुल बिल्कुल राइट सिचुएशन आपके सामने बताई गई है। सत्तावादी राज्य अक्सर भाषण की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, राजनीतिक क्रियाकलाप और स्वतंत्रता के सत्ता के दुरुपयोग से संरक्षण का जो भी अधिकार है ये सब समाप्त कर देते हैं या फिर सीमित कर देते हैं। यहाँ पर सत्तावाद में यह भी यहाँ पर संभावना रहती है कि राज्य की संस्थाएं भ्रष्टाचार, अकुशलता अथवा संसाधनों की कमी के कारण लोगों की जरूरतों के बारे में सुनवाई करने के लिए अक्षम या फिर अनुत्सुक हो जाएं, ये भी हो सकता है। और ये 1975 की इमरजेंसी में हमारे यहाँ देखा भी गया, ये सारी ये सिचुएशन है हमने फेस भी की है।
तो यहाँ पे नागरिक कैसे उदय होते हैं? ये तो सत्तावाद की बात हो गई कि एक, एक राज्य है, एक राज्य का शासन जो है लोकतंत्र से सत्तावादी लोगों के हाथ में आ जाए, तो यहाँ पर नागरिक फिर कैसे निकल कर आएंगे, नागरिक समाज कैसे बनेगा? नागरिक समाज उस व्यापक कार्य क्षेत्र को कहते हैं जो परिवार के निजी क्षेत्र से परे होता है, लेकिन राज्य और बाजार दोनों क्षेत्रों से बाहर होता है। नागरिक समाज वास्तव में सार्वजनिक अधिकार का गैर राजकीय तथा गैर बाजारी भाग होता है, जिसमें अलग अलग व्यक्ति संस्थाओं और संगठनों का निर्माण करने के लिए स्वेच्छा से परस्पर जुड़े होते हैं। यहाँ पे कुछ शब्द हैं। पहला शब्द है यहाँ पे सार्वजनिक अधिकार का गैर राजकीय। गैर राजकीय का मतलब क्या है? चूंकि ऊपर जो सत्तावादी पार्टी है वो तो राजकीय है। राजकीय का मतलब क्या है? संविधान में वर्णित जो भी प्रावधान है उनके अकॉर्डिंग सत्ता में आई हुई है, वो तो राजकीय हो गया, लेकिन फिर भी वो सत्ता का दुरुपयोग कर रही है। ये गैर राजकीय है क्योंकि ये अपनी स्वेच्छा से लोग इकट्ठे हुए हैं सरकार का विरोध करने के लिए। तो नागरिक समाज क्या है? सार्वजनिक अधिकार का गैर राजकीय और गैर, गैर बाजारी भाग है, यानी कि इसमें किसी का हित नहीं, इसमें किसी का लाभ नहीं जुड़ा हुआ है, इसमें किसी एक व्यक्ति विशेष का लाभ नहीं जुड़ा हुआ है, बल्कि पूरे समुदाय का, पूरे समूह का, पूरे समाज का यहाँ पर लाभ जुड़ा हुआ है। तो इस उद्देश्य से यहाँ पर आए हैं। इसमें अलग अलग व्यक्ति, संस्थाएं, संगठनों का निर्माण करने के लिए स्वेच्छा से परस्पर जुड़ जाते हैं। ये लोग खास करके ये नागरिक वाले ये लोग हैं, ये सब मिलकर सामाजिक मुद्दों पर चर्चा करते हैं, राज्य को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं, खास करके जो सरकार सत्ता में बैठी है उसको प्रभावित करने की कोशिश करते हैं, उसके समक्ष अपनी मांगें रखते हैं, सामूहिक हितों को पूरा करने का प्रयास भी करते हैं। तो इन इस तरह के जो इस क्षेत्र में आप देखेंगे, इस क्षेत्र में नागरिकों के समूह के द्वारा बनाए गए स्वैच्छिक संघ, संगठन या संस्थाएं ये सब शामिल होते हैं। इसमें राजनीतिक दल भी आ जाते हैं, जनसंचार की संस्थाएं, मजदूर संघ, गैर सरकारी संगठन है, धार्मिक संगठन या अन्य प्रकार के सामूहिक तत्व भी यहाँ पर आपको एक नागरिक समूह में या नागरिक समाज में देखने को मिल जाएंगे। नागरिक समाज में शामिल होने की कुछ मुख्य कसौटियां होती हैं, कह सकते हैं टर्म एंड कंडीशंस होती हैं, इसके अकॉर्डिंग आप नागरिक समाज में शामिल हो सकते हैं। जैसे बताई गई है यहाँ कंडीशन पहली कि संगठन राज्य नियंत्रित नहीं होना चाहिए, यानी नागरिक समाज में आप तभी शामिल हो सकते हैं जब वो संगठन राज्य के नियंत्रण में ना हो, यानी कहने का मतलब क्या है, सत्तावादी सत्तावादी सरकार के अधीन ना हो, सत्तावादी सरकार से हटकर हो, और यह विशुद्ध रूप से वाणिज्यिक मुनाफा करने वाले तत्व ना हो, यानी यहाँ पर कोई वाणिज्यिक मुनाफा वाला कोई व्यक्ति ना हो, सब निस्वार्थ भाव से आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार दूरदर्शन नागरिक समाज का हिस्सा नहीं है, यहाँ पे कुछ उदाहरण भी दिए गए हैं। जबकि निजी टेलीविजन जो चैनल है या फिर एक कार निर्माता कंपनी नागरिक समाज का ये भी हिस्सा नहीं है, लेकिन उसके कामगारों के मजदूर संघ इसके अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे कुछ अपवाद भी बताए गए हैं। नहीं, समाजशास्त्र का मतलब क्या है? हर आयाम से चर्चा करता है। समाजशास्त्र किसी एक नजरिए को नहीं देखता है, बल्कि हर आयाम से चर्चा करता है। तो यहाँ पे वो भी बता दिया कि आप जो कह रहे हैं मुनाफे वाली स्थिति नहीं होनी चाहिए, वाणिज्यिक मुनाफा नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे उन्होंने एक स्थिति ये गिना दी कि भाई एक, एक कार निर्माता कंपनी है, वो समाज का, नागरिक समाज का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन वहाँ पर जो काम करने वाले मजदूरों ने अपना संघ बना लिया है, वो तो एक संघ है, वास्तव में है, एक नागरिक समाज का ही संघ बन गया है। तो वास्तव में ये जो कसौटियाँ बताई हैं नागरिक समाज होने की, नागरिक समाज में शामिल होने की, ये बहुत से क्षेत्रों को स्पष्ट नहीं कर पाती हैं, यानी इसमें भी अपवाद है, ये विशुद्ध रूप से संतुष्ट नहीं कर पा रही हैं।
हमारे यहाँ नागरिक समाज का उदय क्यों हुआ है, कब हुआ है, वो बताया गया है। भारतीय लोगों को सत्तावादी शासन का थोड़ा अनुभव आपातकाल के दौरान हुआ, यानी भारतीय लोगों ने आपातकाल के दौरान जो सत्तावादी शासन है इसकी झलक देखी है, झलक ही नहीं देखी है, इसके दुष्परिणाम भी झेले हैं। जून 1975 से लेकर जनवरी 1977 तक हमारे यहाँ लागू रहा है लगभग। और आप देखेंगे इस दौरान संसद को निलंबित कर दिया गया था, सरकार के द्वारा सीधे नए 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 कानून बनाए गए थे, नागरिकों की स्वतंत्रता छीन ली गई थी, उन्हें वाक अभिव्यक्ति कोई स्वतंत्रता नहीं थी, तमाम लोगों को जेल में बंद कर दिया गया, यातनाएं दी गई, प्रताड़नाएं दी गई, उन्हें वकील तक प्रोवाइड नहीं करवाए गए, जन जो जनसंचार के माध्यम थे यानी अखबार वगैरह उन सब पर सेंसरशिप लगा दी, यानी कि जो भी वो आर्टिकल छापेंगे वो सरकार की अनुमति से छपेगा, सरकार को दिखाना पड़ेगा कि भाई इसमें कोई ऐसी सामग्री तो नहीं है जो सरकार का विरोध करने वाली हो। तो ये सब चीज़ें देखेंगे। इसके अलावा इस पर सबसे कुख्यात परिणाम क्या था, आपका नसबंदी प्रोग्राम था। और नसबंदी ऐसी हुई, जबरन नसबंदी हुई। आपके संजय गांधी उस समय युवा नेता थे कांग्रेस के, तो संजय गांधी के नेतृत्व में पकड़ पकड़ कर लोगों को, खास करके दिल्ली के आसपास के एरिया में तमाम लोगों को पकड़ पकड़ कर जबरन, यानी बस से कोई मान लीजिए मान लीजिए कोई यात्री बस से किसी नौकरी की तलाश में जा रहा है कहीं पर, उसे बीच में ही बस को रोक लिया गया, उसे पकड़कर जबरन नसबंदी करवा दी। अब ऐसे पकड़ पकड़ कर नसबंदी हो रही हो तो आप समझ सकते हैं, टाँके लग भी पा रहे हैं, नहीं लग पा रहे हैं, शल्य क्रिया ढंग से हो पा रही नहीं हो पा रही। तमाम लोग तमाम लोग क्या है, इस जो पोस्ट सर्जरी की वजह से जो भी उनके अंदर डिसीज बनी उसकी वजह से मृत्यु को प्राप्त हो गए। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे उन्नीस सौ सतहत्तर में जब यहाँ पर चुनाव हुए हैं, तो जब चुनाव हुए हैं तो लोग क्या है, कांग्रेस के बिल्कुल अगेंस्ट हो गए हैं और बढ़ चढ़कर सत्ताधारी कांग्रेस दल के विरोध में वोट डाले गए हैं। और अन्य पार्टी यहाँ पर आप देखते हैं जन, जन, जनता पार्टी की सरकार है, वो पार्टी की सरकार बनी है। यानी कि ये जो दशक था, इस दशक में आपातकाल के झटके ने सक्रिय भागीदारी की लहर पैदा कर दी और इसके परिणाम स्वरूप आप देखेंगे नाइनटीन सेवेंटी के दशक में नागरिक समाज में अनेक नए नए कार्यक्रम प्रारंभ किए गए हैं, जैसे तरह तरह के सामाजिक आंदोलन यहाँ पर खड़े हुए हैं, महिलाओं को लेकर, पर्यावरण सुरक्षा को लेकर, मानव अधिकारों, दलितों के आंदोलन के प्रमुख रहे हैं। इसके अलावा इन लोगों ने अपने आंदोलन केवल देश तक ही सीमित नहीं रखे हैं, बल्कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक इन्होंने इन्होंने अपने आंदोलन को यहाँ पर फैलाया है। आप देखेंगे विविध प्रकार के यहाँ पे मुद्दे यहाँ पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पटल पर रखे गए हैं। इसमें आप देखेंगे भूमि संबंधी अधिकार के लिए जनजाति संघर्ष के मुद्दे हैं, नगरीय शासन का हस्तांतरण, स्त्रियों के प्रति हिंसा या बलात्कार के विरुद्ध अभियान हुए, बांधों के निर्माण के विरुद्ध, यानी ये सब अभियान आप देखेंगे इस दशक में देखने को मिलेंगे। और ये जो अभियान हुए हैं ये वास्तव में उस नागरिक चेता चेतना का ही परिणाम थे जो ये आप आंदोलन या अभियान आप देख रहे हैं। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इनमें ही एक सबसे उल्लेखनीय कदम क्या है, राइट टू इन्फॉर्मेशन वाला, ये सूचना का अधिकार अधिनियम। और ये स्टार्ट हुआ था राजस्थान से, राजस्थान के गांव से। इसकी शुरुआत ग्रामीण राजस्थान में आंदोलन के साथ ये हुई है। एक गांव के विकास कार्य पर कितना खर्च हुआ है ये जानकारी लेने के लिए लोग इकट्ठे हुए हैं और ये कहीं ना कहीं एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन अभियान बन गया है। ये बात आप जानते हैं, राजस्थान से स्टार्ट हुआ है ये वाला आंदोलन और राष्ट्रव्यापी बन गया है। और एंड में सरकार को भी यहाँ पर इसके आगे झुकना पड़ा है, सरकार को भी कानून लाना पड़ा है, जिसके जरिए राइट टू इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर सूचना का अधिकार को आपको देखेंगे आप एक मौलिक अधिकार बना दिया गया है। तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 बताया गया है। भारतीय संसद के द्वारा अधिनियमित एक ऐसा कानून है जिसके तहत भारतीयों को, अब तो जम्मू कश्मीर भी इसमें शामिल है, सरकारी अभिलेखों तक पहुंचने का अधिकार इसमें दिया गया है।
अधिनियम की शर्तों के अधीन यहाँ पर कोई भी व्यक्ति क्या है, किसी भी सार्वजनिक प्राधिकरण या कोई भी सरकारी विभाग या फिर राज्य का कोई राज्य के अधीन है कोई विभाग, उससे सूचना के लिए अनुरोध कर सकता है और उस प्राधिकरण से उसकी ये आशा रहती है कि तीस दिन के भीतर उसे आंसर देगा, जो भी सूचना मांगी गई है उसके लिए जवाब में वो आंसर देगा यहाँ पर तीस दिन के भीतर। तो बताया गया है कि यह अधिनियम प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण से यह अपेक्षा करता है कि वह व्यापक प्रसार के लिए अपने अभिलेखों को कंप्यूटरबद्ध करे, कतिपय श्रेणियों से संबंधित सूचना को स्वयं सक्रिय होकर प्रकाशित करे ताकि नागरिकों को पूरा पूरा यहाँ पे स्पष्ट ब्यौरा मिल सके। अधिनियम के बारे में बताया गया कि पंद्रह जून दो हज़ार पाँच को पारित किया गया था, तेरह अक्टूबर दो हज़ार पाँच से लागू हो गया है और भारत में सूचना प्रकट करने का कार्य अब तक सरकारी गुप्त अधिनियम उन्नीस सौ तेईस के अधीन होता रहा था, तो ये प्रतिबंधित था उससे, यानी कि जो आपका गुप्त सरकारी गुप्त अधिनियम था इसका फायदा उठाते हुए आप देखते होंगे तमाम चीज़ों को दबा दिया जाता था, लोगों के सामने नहीं आ पाती थी, लेकिन नए सूचना अधिकार अधिनियम ने इसको रद्द कर दिया, इसको हटा दिया। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह के जो जन चेतनावादी आंदोलन हुए हैं और एक ग्राम स्तर से स्टार्ट होकर राष्ट्रीय स्तर तक आंदोलन पहुंचा है और उस आंदोलन के परिणाम में आप देखेंगे सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच बना है, तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो कहने का मतलब क्या है कि जैसे जैसे लोगों के अंदर संघर्ष, लोगों के अंदर अत्याचार बढ़े हैं लोगों के ऊपर, तो लोगों ने अपने अत्याचारों के खिलाफ आवाज़ उठाई है, उनमें चेतना जागृत हुई है और उसके परिणाम आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ आपका ये चैप्टर एंड हो जाता है। देखिए, मैं कुछ दिनों से वीडियो नहीं ला पा रहा था, लाने का रीजन कुछ टेक्निकल रीजन था और उस वजह से आपको ये लेक्चर नहीं मिल पा रहे थे। अब आप मेरी कोशिश यही है आपको सुचारू रूप से लेक्चर मिलते रहें। देखिए, मुझे कष्ट के लिए आपको जो भी कष्ट हुआ है, जितने लेक्चर नहीं आ पाया है, इसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा खेद है। इसके अलावा मेरा स्वास्थ्य भी सही नहीं था, तो ये सब कारण होने की वजह से मैं लेक्चर नहीं ला पा रहा था। यानी एक सप्ताह से आप देख रहे होंगे लेक्चर ना के बराबर आए हैं, एक या दो लेक्चर ही आ पाए हैं मेरे। तो अब आने वाले दिनों में आपके लेक्चर जारी रहेंगे, आप लोग अपनी पढ़ाई निरंतर जारी रखिए। कभी भी ऐसी सिचुएशन आ जाए जब मैं मेरे लेक्चर ना आ पाएँ तो आप उस समय खुद का रिवीजन करने लिए कर, यानी खुद का रिवीजन आप स्टार्ट कर किया कीजिए। उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है कि सर कहाँ चले गए, क्या हो गया। तो आप यही समझ लीजिए कि सर किसी प्रॉब्लम में होंगे, इस वजह से लेक्चर नहीं आ पा रहे हैं। तो इसके लिए बेवजह आप कमेंट ना करें, बेटर यही होगा कि आप लोग अपना उतना उस, उस टाइम में रिवीजन कर लें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।